जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। Unique study with Ajay YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और हमारी जो आईसीटी की सीरीज़ है वो बिल्कुल कंटिन्यू चल रही है। आज हम एक थोड़ी लंबी क्लास लेने वाले हैं और इस क्लास में हम पढ़ने वाले हैं कंप्यूटर की भाषा, लैंग्वेज ऑफ कंप्यूटर। ठीक है, जैसे ही हमारी एक भाषा होती है, होती है ना, आपकी भी एक भाषा है, मेरी भी एक भाषा है, और इस दुनिया में जो भी लोग रह रहे हैं हर एक कैंडिडेट की एक भाषा है। ठीक है, जिसे केवल वही लोग समझ सकते हैं। आपको सपोज that तमिल भाषा नहीं आती है, आपको तमिल भाषा का ज्ञान नहीं है, तो आप तमिल भाषा बोलने वाले से बात नहीं कर सकते। आपको इंग्लिश भाषा का ज्ञान नहीं है, आपको केवल हिंदी भाषा आती है, तो आप इंग्लिश भाषा बोलने वाले से बात नहीं कर सकते। ठीक है, ये क्या है, एक भाषा है। ठीक है, हर एक से अपने विचारों को शेयर करना, विचारों का आदान प्रदान करना, संदेश को एक दूसरे के बीच में ट्रांसफ़र करना, ये सब कुछ भाषा की वजह से है। किसकी वजह से है? भाषा की वजह से। कंप्यूटर की भाषा का अर्थ कि जिस भाषा को कंप्यूटर समझता है, कंप्यूटर जिस भाषा में प्रोग्रामिंग करता है, उसे हम प्रोग्रामिंग भाषा कहते हैं। कंप्यूटर की भाषा का मतलब है कंप्यूटर की लैंग्वेज। भाई आपकी एक भाषा है, मेरी एक भाषा है, बिल्कुल ठीक इसी तरीके से कंप्यूटर की भी एक भाषा होती है, होती है ना कंप्यूटर की भी एक भाषा। कंप्यूटर हर किसी की भाषा को नहीं समझ सकता, कंप्यूटर केवल उसी भाषा को समझ सकता है जिसको समझने योग्य उसे बनाया गया है। ठीक है, तो कंप्यूटर की भाषा का अर्थ है जिस भाषा को कंप्यूटर समझता है, कंप्यूटर जिस भाषा में प्रोग्रामिंग करता है, उस भाषा को हम प्रोग्रामिंग भाषा कहते हैं। भाई कंप्यूटर जिस भाषा को समझता है ना, उसको हम कंप्यूटर की भाषा कहते हैं, उसको हम प्रोग्रामिंग भाषा कहते हैं। प्रोग्रामिंग भाषा क्यों कहते हैं? क्योंकि क्या करता है, कंप्यूटर प्रोग्राम करने का काम करता है, प्रोग्रामिंग करने का काम करता है। ठीक है ना, हम हम भी एक प्रोग्रामर हैं, क्या प्रोग्रामर हैं, हम भी प्रोग्रामिंग करने का काम करते हैं। जैसे हम आपस में बात कर रहे हैं तो बात करना भी क्या है, एक प्रोग्रामिंग है। ठीक है, तो प्रोग्रामिंग भाषा कुल दो प्रकार की होती हैं, एक होती है निम्न स्तरीय भाषा, एक होती है उच्च स्तरीय भाषा। जो कंप्यूटर की भाषा है उसको सामान्यतः दो भागों में डिवाइड कर दिया गया, एक बोल दिया गया उसको उच्च स्तरीय भाषा और दूसरी बोल दिया गया उसको निम्न स्तरीय भाषा। अब यहाँ पर कुछ ऐसे महाज्ञानी भाई बहन होंगे जिनके दिमाग में आ रहा होगा उच्च स्तरीय का मतलब है उच्च स्तर के कंप्यूटर को द्वारा यूज की जाने वाली भाषा, और निम्न स्तरीय का मतलब है निम्न स्तर के कंप्यूटरों द्वारा यूज की जाने वाली भाषा। ऐसा सोच रहे हैं ना आप लोग? जी बिल्कुल, आप ऐसा ही सोच रहे होंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। यहाँ पर एक निम्न स्तरीय भाषा है, एक उच्च स्तरीय भाषा है। उच्च स्तरीय भाषा हम बोलते हैं हाई लेवल लैंग्वेज को, और निम्न स्तरीय भाषा बोलते हैं हम लो लेवल लैंग्वेज को। लो लेवल लैंग्वेज और हाई लेवल लैंग्वेज, इन दोनों को मैं अब आपको समझाऊँगा। देखो दोनों में मैं एक बात बता देता हूँ कॉमन सी, इन दोनों में एक सबसे बड़ा अंतर यही है कि एक ऐसी भाषा इन दोनों में जिसको कंप्यूटर समझ सकता है, और एक ऐसी भाषा इन दोनों में जिसको कंप्यूटर नहीं बल्कि जिसको हम समझ सकते हैं। ठीक है, एक ऐसी भाषा है यहाँ पर जिसको केवल कंप्यूटर समझता है, एक ऐसी भाषा है यहाँ पर जिसको केवल हम समझते हैं। तो अब यहाँ पर हम पढ़ने वाले हैं कि ऐसी कौन सी भाषा है जिसको केवल कंप्यूटर समझ सकता है और ऐसी कौन सी भाषा है जिसको केवल और केवल हम समझ सकते हैं। ठीक है, तो मैं इसका बिल्कुल डिटेल से आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ इस क्लास में, और आज हम थोड़ी लंबी क्लास लेंगे, ये मैंने आपको पहले बोल दिया था। तो आप अपना पूरा माइंडसेट बनाकर और अब लग जाएँ, बिल्कुल जुट जाएँ तैयारी में, शानदार तरीके से, बिल्कुल गजब तरीके से हम इस क्लास को कंप्लीट करेंगे। जो भी डाउट हो, जो भी कंफ्यूजन हो, आप डायरेक्टली मेरे से पुटअप कर सकते हो, पूछ सकते हो। सबसे पहले हम बात करते हैं, देखो इन दोनों भाषाओं में यदि आप अंतर को समझ जाते हैं, भाई उच्च स्तरीय भाषा और निम्न स्तरीय भाषा, इन दोनों भाषाओं के यदि आप अंतर को समझ जाओगे ना, तो आप हाई लेवल लैंग्वेज और लो लेवल लैंग्वेज दोनों को बिल्कुल ऑटोमेटिकली समझ जाएँगे। भाई अंतर क्या होता है, दोनों की विशेषताएँ क्या है, अंतर है। एक साइड हाई लेवल लैंग्वेज, दूसरी साइड लो लेवल लैंग्वेज, इन दोनों की जो विशेषताएँ हैं और विशेषताओं के बीच में जो डिफरेंस है उसको हम क्या कहेंगे, अंतर कहेंगे। उच्च स्तरीय भाषा प्रोग्रामर फ्रेंडली होती है, इसके विपरीत निम्न स्तरीय भाषाएँ मशीन या कंप्यूटर के अनुकूल होती हैं। मैंने क्या बोला था, उच्च स्तरीय भाषा और निम्न स्तरीय भाषा, इन दोनों में से एक भाषा ऐसी है जिसको केवल कंप्यूटर समझ सकता है और एक भाषा ऐसी है जिसको केवल हम समझ सकते हैं। ठीक है, तो जो उच्च स्तरीय भाषा है, हाई लेवल लैंग्वेज, वो है जिसको प्रोग्रामर समझ सकता है। प्रोग्रामर कौन है यहाँ पर, जो प्रोग्राम करता है। तो कंप्यूटर क्या करता है, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग का काम करता है, और उससे प्रोग्रामिंग का काम कौन करवाता है, प्रोग्रामर करवाता है। तो इस मामले में प्रोग्रामर कौन है, हम खुद हैं। ठीक है, और प्रोग्राम करने वाला कौन है, वो है अपना प्रोग्रामिंग करने वाला कौन है, कंप्यूटर है।
तो उच्च स्तरीय भाषा है कौन? जिसको मनुष्य समझ सकता है, जिसको, ठीक है, जिस भाषा को मनुष्य समझ सकता है उसको हम बोलते हैं उच्च स्तरीय भाषा। और जिसको केवल कंप्यूटर समझ सकता है ना, उसको बोलते हैं हम निम्न स्तरीय भाषा। निम्न स्तरीय भाषा वो है जिसको केवल कंप्यूटर समझ या मशीन समझ सकती है, और उच्च स्तरीय भाषा वो है जिसको हम समझ सकते हैं। निम्न स्तरीय भाषाओं को कंप्यूटर आसानी से समझ जाता है। उच्च स्तरीय भाषा तीव्र गति से एग्जीक्यूट होती है, जबकि निम्न स्तरीय भाषाएँ धीमी गति से एग्जीक्यूट होती हैं। एग्जीक्यूट होती हैं, क्या होती है? एग्जीक्यूट, एग्जीक्यूट, एग्जीक्यूट। इन दोनों शब्दों को आप स्पेशली तरीके से ध्यान में रखना। जो उच्च स्तरीय भाषाएँ होती हैं ना, उनको हम बहुत आसानी से समझ सकते हैं। भाई हम उनको आसानी से क्यों समझ सकते हैं? क्योंकि जो उच्च स्तरीय भाषाएँ वो क्या है, प्रोग्रामर के अनुकूल हैं, जिनको प्रोग्रामर बहुत आसानी से समझ सकता है। तो जिन भाषाओं को हम बिल्कुल आसानी से समझ सकते हैं, उनमें हम उन भाषाओं के ऊपर हम काम भी बहुत गजब तरीके से कर सकते हैं। भाई आप हिंदी भाषा जानते हो, मैं इंग्लिश भाषा जानता हूँ, मैं मान रहा हूँ कि मैं इंग्लिश जानता हूँ, बाकी मैं इंग्लिश नहीं जानता, लेकिन मैंने मान लिया। आप ऐसे करो, ऐसे मानो, आप ऐसे सोचोगे कि सर खुद को इंटेलिजेंट बता रहे हैं इंग्लिश भाषा का ज्ञानी बताकर, जबकि इनको आती है नहीं इंग्लिश। आप ऐसे समझो, आप इंग्लिश भाषा जानते हो, मैं हिंदी भाषा जानता हूँ, ठीक है ना। अब तो किसी को ऑब्जेक्शन नहीं है ना। आप इंग्लिश जानते हो, मैं हिंदी जानता हूँ, आपको इंग्लिश आती है बिल्कुल फर्राटेदार अंग्रेजों की तरह। अब आप खुद को अंग्रेज मत समझना, कभी आप बस घर वालों को भी अंग्रेजी भाषा झाड़ने लग जाओ, ठीक है। तो आप अंग्रेजी भाषा जानते हो, मैं हिंदी भाषा जानता हूँ, ठीक है। तो भाई आप अंग्रेजी भाषा जानते हो ना, तो आप अंग्रेजी भाषा में काम बहुत गजब तरीके से कर सकते हो। आप अपनी भावनाओं को अंग्रेजी भाषा में दूसरे को बहुत अच्छे से, अच्छे से क्या कर सकते हो, एक्सप्लेन कर सकते हो। मैं हिंदी भाषा जानता हूँ, मैं हिंदी भाषा में अपनी भावनाओं को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर सकता हूँ, ठीक है। तो उच्च स्तरीय भाषा तीव्र गति से एग्जीक्यूट होती हैं, जबकि निम्न स्तरीय भाषाएँ होती है वो धीमी गति से एग्जीक्यूट होती हैं। उच्च स्तरीय भाषा में अनुवादक की आवश्यकता नहीं होती। भाई अनुवादक, अनुवादक कौन होता है? ट्रांसलेटर होता है। कौन होता है? ट्रांसलेटर होता है। अब यहाँ पर ट्रांसलेटर की जरूरत कौन सी भाषा को पड़ेगी? एक भाषा वो है जिसको हम जान रहे हैं, एक भाषा वो है जिसको कंप्यूटर जान रहे हैं, ठीक है। एक भाषा ये जिसको कंप्यूटर जान रहे हैं, एक भाषा ये जिसको हम जान रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने हम के लिए ह्यूमन लिख दिया एच, और कंप्यूटर के लिए लिख दिया सी।
तो ये तो हो गया कौन? निम्न स्तरीय भाषा, जिसको केवल कंप्यूटर जानता है, और ये हो गई उच्च स्तरीय भाषा जिसको केवल मानव समझता है। अब यदि हम काम किससे करवा रहे हैं? कंप्यूटर से करवा रहे हैं। यदि हम कंप्यूटर को निर्देश, यदि हम कंप्यूटर को निर्देश या कंप्यूटर को डाटा यदि हम कंप्यूटर की भाषा में ही देते हैं, जिस भाषा को कंप्यूटर समझता है, हम यदि कंप्यूटर को डायरेक्शन, कंप्यूटर को डाटा कंप्यूटर की खुद की भाषा में देते हैं, तो क्या हमें किसी ट्रांसलेटर की जरूरत पड़ेगी? नहीं पड़ेगी। भाई आप, आप अंग्रेजी जानते हो, मैं हिंदी जानता हूँ। यदि आपकी बात मैं किसी ऐसे कैंडिडेट से करवाऊं जो खुद अंग्रेजी जानता है, तो क्या आप दोनों को, दोनों के बीच में किसी ट्रांसलेटर की जरूरत पड़ेगी? नहीं पड़ेगी। क्यों? क्योंकि आप इंग्लिश जानते हो, सामने वाला भी बिल्कुल इंग्लिश जानता है। तो यदि हम प्रोग्रामिंग कंप्यूटर की भाषा में ही करते हैं, क्या करते हैं? यदि हम प्रोग्रामिंग कंप्यूटर की भाषा में ही करते हैं, मतलब निम्न स्तरीय भाषा में ही करते हैं, तो हमें किसी भी हाल में ट्रांसलेटर की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन यदि हम प्रोग्रामिंग, यदि हम निर्देश देने का काम, डाटा देने का काम हम किस में करते हैं? उच्च स्तरीय भाषा में करते हैं। यदि हम निर्देश देने का काम उच्च स्तरीय भाषा में करते हैं, हम वो अपनी खुद की भाषा में देते हैं, हम कंप्यूटर को अपनी खुद की भाषा में निर्देश दे रहे हैं, लेकिन कंप्यूटर अपनी भाषा को नहीं जानता, तो हमें बीच में क्या लगाना पड़ेगा? एक ट्रांसलेटर लगाना पड़ेगा। ये कंप्यूटर है, ये हम हैं, हमने अपनी भाषा में कंप्यूटर को निर्देश दिया, कंप्यूटर अपनी भाषा को नहीं समझता, इसलिए हमने क्या किया, एक यहाँ पर ट्रांसलेटर लगाया। तो इस ट्रांसलेटर ने क्या किया, हमारी जो भाषा थी उसको इसने कंप्यूटर की भाषा में कन्वर्ट किया और फिर कंप्यूटर को भेज दिया। अब कंप्यूटर इसको आसानी से समझ गया। ठीक है, जैसे आप केवल अंग्रेजी जानते हो, मैं केवल हिंदी जानता हूँ, मैं हम दोनों के बीच में हमने एक तीसरा कैंडिडेट बैठा लिया जो दोनों भाषाएँ जानता है। मैंने अपने विचार उसको कहा, उसने अपने विचार सामने कह दिया। ठीक है, मैंने हिंदी में उसको कहा, उसने हिंदी को इंग्लिश में ट्रांसलेट करके आपको कह दिया, फिर आपने इंग्लिश में उसको कहा, उसने इंग्लिश को हिंदी में ट्रांसलेट करके मेरे को कह दिया। तो यदि हम आपस में एक दूसरे से अलग भाषा वाले हैं, जैसे हम कंप्यूटर की भाषा को, सॉरी, हम कंप्यूटर की भाषा को जान सकते हैं, लेकिन कंप्यूटर हमारी भाषा को बिल्कुल नहीं जानता, और हम अपनी बात अपनी भाषा में कंप्यूटर को कह रहे हैं, जबकि कंप्यूटर अपनी भाषा को बिल्कुल नहीं जानता, तो हमें बीच में एक मीडिएटर लगाना पड़ेगा, एक ट्रांसलेटर लगाना पड़ेगा, जो हमारी लैंग्वेज को कंप्यूटर की लैंग्वेज में कन्वर्ट करेगा और कंप्यूटर की लैंग्वेज को हमारी लैंग्वेज में ट्रांसलेट करेगा।
और यदि हम कंप्यूटर को कंप्यूटर की भाषा में निर्देश देते हैं तो हमें फिर किसी भी तरीके की कोई भी ट्रांसलेटर की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो कंप्यूटर की भाषा कौन सी होती है? निम्न स्तरीय भाषा होती है। हमारी भाषा कौन सी होती है? उच्च स्तरीय भाषा होती है। तो उच्च स्तरीय भाषा में यदि हम कंप्यूटर को निर्देश दे रहे हैं तो हमें क्या होगा? एक अनुवादक की आवश्यकता पड़ेगी, हमें एक ट्रांसलेटर की आवश्यकता पड़ेगी। और यदि हम कंप्यूटर को निर्देश कंप्यूटर की भाषा में, मतलब हम यदि कंप्यूटर को डायरेक्शन, कंप्यूटर को डाटा लो लेवल लैंग्वेज में दे रहे हैं तो हमें किसी प्रकार के कोई भी ट्रांसलेटर की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। समझ में आ गई ये बात? निम्न स्तरीय भाषा में प्रोग्रामर से त्रुटि होने की संभावना अधिक होती है, जबकि उच्च स्तरीय भाषा में प्रोग्रामर से त्रुटि होने की संभावना कम होती है। अब देखो प्रोग्रामर कौन है? प्रोग्रामिंग करने वाला, जैसे हम हम ही है ना। कंप्यूटर तो प्रोग्रामिंग कर रहा है, लेकिन कंप्यूटर से प्रोग्रामिंग कौन करवा रहे हैं? हम करवा रहे हैं। हम जैसे कंप्यूटर को कह रहे हैं, कंप्यूटर ठीक उसी तरीके से काम कर रहा है। हमने कहा कंप्यूटर भाई तू यूट्यूब पर वीडियो चला, तू हनी सिंह के गाने चला, तू सोनू कुमार के गाने चला, सानू कुमार के गाने चला, तू लता मंगेशकर के गाने चला। हमने जैसे कंप्यूटर को कहा, कंप्यूटर ठीक उसी तरीके से कर रहा है काम। तो प्रोग्रामर कौन है? हम हैं। हम जैसा चाह रहे हैं बिल्कुल ठीक वैसा ही कंप्यूटर कर रहे हैं। तो भाई यहाँ त्रुटियों की हम बात कर रहे हैं, किसकी? त्रुटियों की। भाई प्रोग्रामर यदि लो लेवल लैंग्वेज में प्रोग्रामिंग करता है, मतलब यदि प्रोग्रामर, यदि हम कंप्यूटर की भाषा में उसको निर्देश देते हैं तो गलती होने की संभावना क्या होगी? अधिक होगी। यदि हम कंप्यूटर की भाषा लो लेवल लैंग्वेज में कंप्यूटर को निर्देश देते हैं, कंप्यूटर को डाटा देते हैं, तो यहाँ पर गलतियाँ होने की संभावना बहुत ज़्यादा होगी। लेकिन यदि हम अपनी खुद की भाषा में कंप्यूटर को निर्देश देते हैं, हम अपनी खुद की भाषा में कंप्यूटर को डाटा देते हैं, तो जो ये डाटा देने की प्रोसेस है, जो ये किसकी आ, निर्देश देने की प्रोसेस है, इसमें त्रुटि होने की संभावना बिल्कुल कम होगी। ठीक है, तो निम्न स्तरीय भाषा में प्रोग्रामर से त्रुटि होने की संभावना अधिक होती है, जबकि उच्च स्तरीय भाषा में प्रोग्रामर से त्रुटि होने की संभावना कम होती है। समझ में आ गई ये बात? उच्च स्तरीय भाषा में कम मेमोरी क्षमता की आवश्यकता होती है, जबकि निम्न स्तरीय भाषा में अधिक मेमोरी क्षमता की आवश्यकता होती है। यदि हम मेमोरी कैपेसिटी की बात करें तो हाई लेवल लैंग्वेज में कम मेमोरी कैपेसिटी की आवश्यकता होती है, जबकि लो आ, लो लेवल लैंग्वेज होती है उसमें अधिक मेमोरी कैपेसिटी की आवश्यकता होती है। उच्च स्तरीय भाषा में कम मेमोरी क्षमता की आवश्यकता होती है, जबकि निम्न स्तरीय भाषा में अधिक मेमोरी क्षमता की आवश्यकता होती है। उच्च स्तरीय भाषा की डिबगिंग एवं रख रखाव सरल होता है, जबकि निम्न स्तरीय भाषा में डिबगिंग एवं रख रखाव काफ़ी जटिल होता है। ठीक है, डिबगिंग का मतलब होता है एक तरीके से प्रोग्रामिंग करना ही बोल सकते हैं इसको हम। ठीक है, उसको सुरक्षित रखना भी कह सकते हैं। तो यदि हम कंप्यूटर की भाषा में प्रोग्रामिंग करते हैं, किसमें? कंप्यूटर की भाषा में प्रोग्रामिंग करते हैं, तो उसमें एक तो गलतियाँ होने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है। ठीक है, साथ ही साथ कंप्यूटर की भाषा में प्रोग्रामिंग करना भी क्या होता है, बहुत जटिल होता है। हमारे लिए तो जटिल है ना भाई, हम अपनी लैंग्वेज को बहुत अच्छे से जानते हैं, लेकिन हम जितना अपनी खुद की लैंग्वेज को जानते हैं उतना हम दूसरे के लैंग्वेज को नहीं जान सकते। भाई बहुत ज़्यादा एफर्ट करना पड़ेगा दूसरे के लैंग्वेज को अपनी जैसी लैंग्वेज के रूप में जानने के लिए। आप अंग्रेजी जानते हो, आप यदि हिंदी जानना चाहोगे ना, आ, हम चाहे कितने भी तगड़े एक्सपर्ट क्यों ना हो जाएं, यदि हम हिंदी बैकग्राउंड से हैं, हमने इंग्लिश बोलना सीख लिया, हम कितने भी तगड़े एक्सपर्ट क्यों ना हो जाएं, हमारा जो बोलने का लहजा है, हमारा जो बोलने का तरीका है, हमारा जो उच्चारण करने का तरीका है, इनमें कहीं ना कहीं तो हमें ऐसा झलक लगेगा ही कि आप प्रॉपर इंग्लिश मीडियम के कैंडिडेट नहीं हो, बल्कि आप थोड़े हिंदी मीडियम के हो, थोड़े इंग्लिश मीडियम के हो। ठीक है ना। तो जो हाई लेवल लैंग्वेज होती है उनमें डिबगिंग करना और रख रखाव करना बिल्कुल सरल होता है। भाई हम जिस भाषा को जानते हैं उसी भाषा में निर्देश देना, उसी भाषा में प्रोग्रामिंग करना, उस भाषा का रख रखाव करना, क्योंकि उस भाषा के हम बारे में हम सब कुछ जानते हैं, क्या होता है, सरल होता है। जबकि निम्न स्तरीय भाषा में डिबगिंग करना और रख रखाव करना बहुत जटिल होता है, क्योंकि निम्न स्तरीय भाषा के बारे में हम इतना नहीं जानते हैं। उच्च स्तरीय भाषाएं विभिन्न मशीनों पर चल सकती हैं, जबकि निम्न स्तरीय भाषाएं विभिन्न मशीनों पर नहीं चलती। ध्यान रहे भाई लोगों, उच्च स्तरीय भाषा को हम विभिन्न मशीनों पर चला सकते हैं। अब कैसे चला सकते हैं, हम बीच में ट्रांसलेटर का यूज कर लें। ट्रांसलेटर है जो अपनी लैंग्वेज को, जो हाई लेवल लैंग्वेज है उसको बिल्कुल मशीन के लैंग्वेज में कन्वर्ट कर देगा। ठीक है, तो हम अपनी लैंग्वेज को किसी भी कंप्यूटर पर यूज कर सकते हैं, किसी भी मशीन पर यूज कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे, हर एक कंप्यूटर की, हर एक मशीन की अपनी खुद की लैंग्वेज होती है। ठीक है ना, आप हर एक कंप्यूटर की, हर एक मशीन की अपनी खुद की लैंग्वेज होती है, उनके अपने खुद के स्पेशल कुछ कोड होते हैं।
तो ध्यान रहे, उच्च स्तरीय भाषाएँ विभिन्न मशीनों पर चल सकती हैं, जबकि निम्न स्तरीय भाषाएँ विभिन्न मशीनों पर नहीं चल सकती। उच्च स्तरीय भाषाओं में कार्यान्वयन की गति निम्न स्तरीय भाषाओं की तुलना में कम होती है। भाई, आप अपनी लैंग्वेज में, आपकी जो खुद की लोकल भाषा है ना, उसमें आप बहुत स्पीड से काम कर सकते हो। मैं आपको बोलूँ, आप इंग्लिश जानते हो बहुत अच्छे से, मैं आपको एक इंग्लिश का सेंटेंस दूँ और मैं कहूँ कि इसको आप मॉडिफाई करो, इसको आप ट्रांसलेट करो, इसको आप दूसरे सेंटेंस के रूप में बदलो, आप तुरंत कर दोगे। आप एक सेंटेंस से हज़ार सेंटेंस बना दोगे। और यदि मैं कहूँ आपको, आप बिल्कुल भी हिंदी नहीं जानते हो, मैं आपको एक हिंदी का सेंटेंस बोल के बताऊँ और कहूँ कि इसको दूसरा सेंटेंस में ट्रांसलेट करो, आपसे किसी हाल में नहीं होगा। जैसे फ़िलहाल में आपके साथ हिंदी के इंग्लिश के साथ हो रहा है ना, आपको मैं यदि फ़िलहाल में हिंदी का एक सेंटेंस दूँ और मैं कहूँ कि भाई इसकी आप लैंग्वेज बदलो, आप 10-20 तरीके से बदल सकते हो। लेकिन यदि मैं आपको एक इंग्लिश का सेंटेंस दूँ ना, तो मेरे को विश्वास है आप उसको दो भी लैंग्वेज नहीं बदल सकते उसकी, आप उसको आप दो तरीके से भी नहीं बोल सकते। क्यों? क्योंकि हमारा इंग्लिश से इतना लगाव नहीं है जितना हमारा हिंदी से लगाव है। तो भाई हाई लेवल लैंग्वेज में प्रोग्रामिंग करते समय, कार्यान्वयन करते समय जो स्पीड होती है ना, वो लो लेवल लैंग्वेज की तुलना में क्या होती है, कम होती है। समझ में आ गई ये बात? अब हम बात करेंगे यहाँ पर निम्न स्तरीय भाषाओं के बारे में और उच्च स्तरीय भाषाओं के बारे में कि ये दोनों क्या होती हैं। निम्न स्तरीय भाषा क्या बीमारी है, उच्च स्तरीय भाषा क्या बीमारी है। ठीक है, ये आपका कल बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गया होगा। और देखो, मैं इनको अलग-अलग करके पढ़ा था ना, मेरी बुक की भी सबसे खास बात यही है आपको, आपने या तो परचेज कर ली होगी, नहीं परचेज की तो परचेज कर लो, बहुत बेस्ट बुक है। और मेरी वाली जो बुक है ना फर्स्ट पेपर वाली, उसमें भी आपको ऐसी बहुत सारी खास बातें देखने को मिलेंगी। उस बुक में मैंने बिल्कुल इसी तरीके से जहां हम कंफ्यूज हैं उनको मैंने आपस में एक साथ जोड़ के लिखा है, आप किसी हाल में कंफ्यूज नहीं होंगे। ठीक है, तो मशीनी भाषाएं टोटल दो प्रकार की होती हैं। कितनी होती है? कुल दो प्रकार की होती हैं। एक होती है मशीन भाषा और एक होती है असेंबली भाषा। एक असेंबली भाषा है, एक मशीन भाषा है। निम्न स्तरीय भाषाएं दो प्रकार की होती हैं, एक मशीनी भाषा है, एक असेंबली भाषा है। देखो, मैं पहले इन दोनों के बारे में आपको थोड़ा-थोड़ा बेसिक सा जानकारी दे देता हूँ, जिससे कि बाद में आपको समझने में दिक्कत नहीं आएगी। मशीन भाषा क्या है? मशीन भाषा प्रॉपर वे में एक ऐसी लैंग्वेज है जिसको मशीन बहुत पहले से जानती है, ठीक है, जो मशीन की खुद की भाषा है।
आप जैसे, मैं एक बहुत अच्छे से एग्जाम्पल से समझा रहा हूँ मैं आपको। आप जैसे जिस गांव से जन्म ले रहे हो ना, आप हिंदी बोल रहे हो, लेकिन आपकी जो हिंदी भाषा है ना वो आपकी मुख्य भाषा नहीं है। आपकी सबसे मेन भाषा कौन सी है? आपकी लोकल लैंग्वेज। आपके जो गांव के लोग हैं, आपकी जो फैमिली के लोग जिस आपकी लोकल भाषा में बात करते हैं ना, वो आपकी सबसे मेन भाषा है। हिंदी भाषा आपकी क्या है? सेकेंडरी भाषा है। जो लोग बिल्कुल जिन जिन्होंने जन्म से केवल हिंदी बोला है ना, उन लोगों के लिए तो हिंदी भाषा प्राइमरी और मुख्य दोनों तरीके की है। लेकिन जिन लोगों ने गांव में जन्म लिए हैं, जिन लोगों की लोकल लैंग्वेज कुछ और है, जैसे मेरी खुद की लोकल लैंग्वेज के कर रहे चाहे, कड़ जा रहे चाहे, पढ़ ले मर जाएगो, भूखो मर जाएगो, नई नौकरी के लगेगो तो बुरो हाल हो जाएगो, या मेरी खुद की लोकल लैंग्वेज है, ठीक है। तो या मेरी जो खुद की लोकल लैंग्वेज है ना, या कि मेरी मशीनी भाषा है, इन्हें मैं अपनी मशीनी भाषा कहूँगा। और जो हिंदी भाषा है ना, जिसमें मैं पढ़ा रहा हूँ, जिसमें मैं पढ़ रहा हूँ, जिसको मैं आज फिलहाल में यूज कर रहा हूँ, यह क्या है? मेरी असेंबली भाषा है, मतलब थोड़ी सी सेकेंडरी भाषा है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आपको समझाता हूँ मशीनी भाषा। यह भाषा कंप्यूटर की आधारभूत भाषा है। आधारभूत का मतलब है बिल्कुल आधार है। सबसे पहले कंप्यूटर की यहीं से शुरुआत हुई थी, इसी भाषा से कंप्यूटर ने समझना चालू किया था। जैसे मैंने अपनी लोकल लैंग्वेज से बोलना चालू किया था, मैंने ये हिंदी भाषा बाद में बोलना सीखा है। मैंने सबसे पहले क्या सीखा था? अपनी लोकल लैंग्वेज सीखी थी। ठीक इसी तरीके से आपने भी अपनी लोकल लैंग्वेज सीखी है। तो आपकी लोकल लैंग्वेज क्या है? आपकी आधार भाषा है, आधारभूत भाषा है। मतलब जो आपकी लोकल लैंग्वेज है ना, वो आपकी एक मशीनी भाषा है, यदि आप कंप्यूटर हो तो, ठीक है। तो जो मशीनी भाषा है वो कंप्यूटर की एक आधारभूत भाषा है। कंप्यूटर केवल बाइनरी कोड को समझता है, ठीक है ना। कंप्यूटर क्या करता है? बाइनरी कोड को समझता है। बाइनरी कोड दो अंक होते हैं, जीरो या एक, ठीक है। तो कंप्यूटर केवल बाइनरी कोड को समझता है। बाइनरी कोड जीरो या एक दो होते हैं, या तो जीरो होता है या एक होता है। यह एकमात्र कंप्यूटर प्रोग्रामिंग भाषा है जो कि कंप्यूटर द्वारा सीधे सीधे समझी जाती है, ठीक है ना। ये जो मशीनी भाषा है ना, वो एकमात्र ऐसी भाषा है जिसको कंप्यूटर बिल्कुल डायरेक्ट समझ सकता है। आपको किसी तरीके की कोई भी ट्रांसलेटर की जरूरत नहीं पड़ेगी, कंप्यूटर खुद कह देगा कि भाई हट, इस भाषा को तो मैं बहुत अच्छे से समझता हूँ। इस भाषा में अनुवादक की आवश्यकता नहीं होती, ट्रांसलेटर की आवश्यकता नहीं होती। मशीनी भाषा में यदि आप प्रोग्रामिंग कर रहे हो, आप कंप्यूटर को मशीनी भाषा में डायरेक्शन दे रहे हो, आप कंप्यूटर को मशीनी भाषा में डाटा दे रहे हो ना, तो आपको किसी प्रकार के कोई भी ट्रांसलेटर की आवश्यकता नहीं पड़ेगी।
मशीनी भाषा में प्रत्येक निर्देश के दो भाग होते हैं, ठीक है ना। जो मशीनी भाषा होती है, ठीक है, अब ध्यान रखना, मशीनी भाषा, कंप्यूटर की मशीनी भाषा कौन है? Binary code. बाइनरी कोड में कौन कौन आते हैं? या तो जीरो आता है या एक आता है, ठीक है ना। तो जीरो एक ये क्या है? मशीन की मुख्य भाषा है, कंप्यूटर की मुख्य भाषा है। कंप्यूटर केवल इन दो शब्दों को जानता है, जीरो को और एक को। तो हम जो भी निर्देश देते हैं ना कंप्यूटर को, तो कंप्यूटर क्या करता है, उन निर्देशों को जीरो और एक के रूप में कन्वर्ट कर लेता है, ठीक है। ट्रांसलेटर क्या काम करता है, अपनी द्वारा जो दी गए निर्देश हैं उनको जीरो और एक कोड में कन्वर्ट कर देता है, मतलब उन शब्दों को वो जीरो एक के कोड में कन्वर्ट कर देता है और कंप्यूटर तक भेज देता है। कंप्यूटर उनको बहुत गजब से समझ जाता है और वो उनका जवाब दे देता है, ठीक है। तो मशीनी भाषा में प्रत्येक निर्देश के क्या होते हैं, दो भाग होते हैं। अब पहला भाग और दूसरा भाग। पहला क्रिया संकेत होता है और दूसरा स्थिति संकेत होता है। क्रिया संकेत और स्थिति संकेत, इन दोनों के बारे में मैं बता देता हूँ। देखो, जो मशीनी भाषा होती है ना, उसमें प्रत्येक निर्देश के दो भाग होते हैं, एक क्रिया संकेत होता है और एक स्थिति संकेत होता है। जो क्रिया संकेत होता है ना, वो हमें बताता है कि कंप्यूटर को क्या करना है। क्रिया संकेत कंप्यूटर को बताना है, बताता है कि कंप्यूटर को करना क्या है, जबकि स्थिति संकेत बताता है कि उसको डाटा कहाँ से प्राप्त करते, करने हैं, डाटा और रिजल्ट को कहाँ भेजना है। मशीनी भाषा में प्रत्येक निर्देश के दो भाग होते हैं। पहला भाग होता है क्रिया संकेत। क्रिया संकेत कंप्यूटर को बताना, बताता है कि भाई तेरे को करना क्या है। स्थिति संकेत दूसरा भाग होता है, और जो दूसरा भाग स्थिति संकेत है ना, वो कंप्यूटर को बताता है कि भाई तेरे को डाटा कहाँ से लेना है, डाटा को सोल्व करने के बाद में जो रिजल्ट निकलेगा उसको तेरे को वापस कहाँ भेजना है। यह है स्थिति संकेत, जो लोकेशन के बारे में बता रहा है। किसके बारे में? लोकेशन के बारे में बता रहे हैं। समझ में आ गई? कंप्यूटर को निर्देश भी बाइनरी कोड में दिया जाता है। कंप्यूटर को डाटा, कंप्यूटर को निर्देश सब बाइनरी कोड में दिए जाते हैं। इस भाषा में प्रोग्राम का अनुरक्षण करना बहुत कठिन होता है तथा इसमें त्रुटि होने की संभावना बहुत अधिक होती है। मशीनी भाषा का अनुरक्षण करना, मशीनी भाषा की सुरक्षा करना क्या है, बहुत डिफिकल्ट काम है, और मशीनी भाषा में त्रुटि होने की जो संभावना है वो बहुत ज़्यादा होती है। अब हम बात करेंगे असेंबली भाषा के बारे में, ठीक है। दूसरी भाषा असेंबली भाषा। देखो, अब असेंबली भाषा के बारे में आपको मैं थोड़ी सी जानकारी दे देता हूँ। कंप्यूटर केवल मशीनी भाषा को समझता है, ठीक है ना, केवल मशीनी भाषा को समझता था और इसके अलावा कोई भाषा नहीं थी। तो कंप्यूटर तो मशीनी भाषा को सही ढंग से समझ रहा है, लेकिन हम लोग उस भाषा को नहीं समझते थे।
दूसरी कंडीशन क्या कि एक कंप्यूटर की खुद की अलग मशीन भाषा होती है, ठीक है ना। हर एक कंप्यूटर की, हर एक मशीन की खुद की स्पेशल मशीनी भाषा होती है। ऐसा नहीं कर सकते कि चलो एक कंप्यूटर की मशीनी भाषा को आप दूसरे कंप्यूटर में यूज कर पाओगे, नहीं, ऐसा नहीं कर सकते आप। हर एक कंप्यूटर की, हर एक मशीन की खुद की स्पेशल क्या होती है, एक मशीनी भाषा होती है, ठीक है ना। मैं रिपीट कर रहा हूँ, हर एक कंप्यूटर की, हर एक मशीन की खुद की स्पेशल मशीनी भाषा होती है। तो हुआ क्या, स्टार्ट में केवल मशीनी भाषा थी, जिसमें निर्देश देने में, जिसमें डाटाओं को देने में बहुत बड़ी प्रॉब्लम आती थी, क्योंकि मशीनी भाषा में जब हम उनको डाटा देते थे, निर्देश देते थे, तो कंप्यूटर को तो मज़ा आता था काम करने में, लेकिन हमें मज़ा नहीं आता था, हमें प्रॉब्लम आती थी, क्योंकि हम कंप्यूटर की मशीनी भाषा को समझ नहीं पाते थे। हर कोई आदमी कंप्यूटर को निर्देश नहीं दे पाता था, क्योंकि हर किसी को कंप्यूटर की मशीनी भाषा का ज्ञान नहीं था। जब मशीनी भाषा थी तो उस टाइम कंप्यूटर को निर्देश देने का काम, कंप्यूटर को डाटा देने का काम केवल वही व्यक्ति कर सकता था जिसको मशीनी भाषा का ज्ञान था, अदरवाइज नहीं कर सकते थे। अब ये समस्या थी बहुत बड़ी, तो इस समस्या का समाधान करने के लिए विद्वानों ने, लोगों ने सोचा कि भाई यदि इस तरीके से हम निर्देश देने का काम करेंगे, हर कोई निर्देश नहीं दे पा रहा है, केवल वही कैंडिडेट कंप्यूटर पर सही ढंग से काम कर पा रहा है जिसको कंप्यूटर का बहुत अच्छा नॉलेज है, कंप्यूटर की भाषा का बहुत अच्छा ज्ञान है, तो ऐसे तो प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी, ठीक है ना। तो हमें इसका सॉल्यूशन निकालना चाहिए। तो कुछ लोगों ने सोचा कि चलो इसका सॉल्यूशन निकालते हैं, हम एक ऐसी दूसरी भाषा बनाते हैं जिसको हम भी समझ पाएँ और जिसको कंप्यूटर भी समझ पाए, ठीक है, हम भी समझ पाएँ और कंप्यूटर भी समझ पाएँ। और आप, आप ऐसा और करेंगे कि भाई वो हमारे लिए तो सिंपल हो ही, कंप्यूटर नहीं समझेगा तो हम एक ट्रांसलेटर दे देंगे कंप्यूटर को कि ले भाई बीच में ये ट्रांसलेटर है, ये अपनी भाषा को उसमें और उसकी भाषा को अपनी भाषा में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। तो मशीनी भाषा द्वारा प्रोग्राम तैयार करने में आने वाली कठिनाइयों को दूर करने हेतु नई प्रोग्रामिंग भाषा का विकास किया गया, जिसको असेंबली भाषा कहते हैं। असेंबली भाषा में निमोनिक कोड का प्रयोग किया जाता है। जैसे मैंने अभी क्या बताया आपको, मशीनी भाषा में बाइनरी कोड का प्रयोग किया जाता था, बिल्कुल ठीक इसी तरीके से असेंबली भाषा में निमोनिक कोड का प्रयोग किया जाता है। अब मैंने आपको बताया था कि बाइनरी कोड में कौन-कौन शामिल होते हैं, या तो जीरो होता है या एक होता है, ठीक है, जीरो या एक, ये क्या है, बाइनरी कोड है। तो मशीन नोमोनिक कोड क्या है, नोमोनिक कोड क्या है, शॉर्ट वे, शॉर्ट रूप है, शॉर्ट रूप। जैसे नवंबर को हमने नौ में लिख दिया, दिसंबर को डी ई सी में लिख दिया, जोड़ दे को ए डबल डी लिख दिया, ठीक है ना। जैसे आपका नाम रामलाल है, आप उसको आर एल लिख दो, रामलाल। समझ में आ गई ना? लेकिन यहाँ पर तो हम इसका दूसरा अर्थ भी निकाल सकते हैं, लेकिन आप एन ओ वी इसको देखकर आप नवंबर ही समझोगे, हर कोई इसको नवंबर समझेगा। डी ई सी इसको हर कोई दिसंबर समझेगा। एफ ई बी इसको हर कोई फरवरी समझेगा। जे ए एन इसको हर कोई जनवरी, ठीक है, जून समझेगा, जनवरी समझेगा, इसको हर कोई जून समझेगा। ए यू जी इसको हर कोई अगस्त समझेगा। है ऐसा कि ए यू जी को कोई और कुछ समझ रहा हो? नहीं। तो ये है नोमोनिक कोड। ये सारे के सारे क्या है? नोमोनिक कोड है, शॉर्ट वे हैं, शॉर्ट रूप है। तो नोमोनिक कोड जैसे कि नव, एड, सब आदि शॉर्ट फॉर्म, हर एक शब्द को शॉर्ट फॉर्म में लिखना नोमोनिक कोड में होता है। मशीनी भाषा की तुलना में असेंबली भाषा को समझना ज़्यादा सरल था हमारे लिए, मनुष्य के लिए। कंप्यूटर के लिए तो डिफिकल्ट काम हो गया। कंप्यूटर ने तो कह दिया भाई ये तुम्हारी जो शॉर्ट वे वाला सिस्टम है, जो नोमोनिक कोड, वो मेरे पल्ले नहीं पड़ेगा, मेरे को तो आप एक ट्रांसलेटर दे देना, मैं अच्छे से काम कर दूंगा, वरना देख लो आप कहोगे कुछ और काम कुछ और होगा। हमने कहा कि टेंशन मत ले, असेंबली भाषा हमारे बहुत अच्छे से समझ में आ रही है, तेरे को हम एक असेंबलर दे देंगे, एक ट्रांसलेटर दे देंगे जो असेंबली भाषा को ट्रांसलेट कर देगा और मशीनी भाषा में कन्वर्ट कर देगा। कंप्यूटर बोला रहा भाई फिर तो मौज कर दी, मस्त काम हो गया फिर तो। तो मशीनी भाषा की तुलना में असेंबली भाषा को समझना हमारे लिए ज़्यादा सरल होता, होता है। असेंबली भाषा में, असेंबली भाषा ने मशीनी भाषा में प्रोग्रामिंग करने से छुटकारा दिलाया। जो असेंबली भाषा थी उसने हमें मशीनी भाषा में प्रोग्रामिंग करने से क्या दिलाया? छुटकारा दिलाया। असेंबली भाषा में ट्रांसलेटर असेंबलर का उपयोग किया जाता है, ठीक है ना। कंप्यूटर ने बोल दिया था पहले कि भाई कहाँ तुम असेंबली भाषा का विकास करोगे, मेरे पल्ले नहीं पड़ेगी, मेरे नहीं समझ में आएगी, मैं तो केवल मशीनी भाषा समझूंगा, आप तो पता नहीं क्या क्या करोगे। हमने कहा अरे भाई क्यों तू टेंशन ले रहा है, हम एक असेंबलर बनाएंगे, ट्रांसलेटर बनाएंगे जो हमारी भाषा को तेरे को समझा देगा, तेरी खुद की भाषा में तेरे को चाहिए ना वो देगा, ठीक है। तो असेंबली भाषा में अनुवादक असेंबलर का उपयोग किया जाता है। अब हम पढ़ते हैं हाई लेवल लैंग्वेज, उच्च स्तरीय भाषाओं के बारे में। हम पढ़ने वाले हैं उच्च स्तरीय भाषाओं के बारे में, और उच्च स्तरीय भाषाएं क्या होती हैं तो चलो एक बार बता दो आप, उच्च स्तरीय भाषाओं को कंप्यूटर समझता है या हम समझते हैं? बताओ। जो उच्च स्तरीय भाषाएं होती है वो हमारे अनुकूल होती हैं या कंप्यूटर के अनुकूल होती हैं, ये आपको बताना है।
अब जो उच्च स्तरीय भाषाएँ हैं, जो हाई लेवल लैंग्वेज हैं, इनको अलग अलग पार्ट में डिवाइड कर दिया गया, वो भी कुछ बेसिस के आधार पर। जैसे वैज्ञानिक भाषाएँ, जो उच्च स्तरीय भाषाएँ हैं उसमें कुछ वैज्ञानिक भाषाएँ हैं। इस प्रकार का, इस भाषा का उपयोग वैज्ञानिक कार्यों को करने के लिए किया जाता था, ठीक है। कुछ ऐसी भाषाओं का विकास किया गया जिनका उपयोग वैज्ञानिक कार्यों को करने के लिए किया जाता है, उन्हें वैज्ञानिक भाषाएँ कहते हैं। जैसे एल्गोल है, बेसिक है, पास्कल है, फोटोन है, ठीक है। कॉमर्शियल भाषाएँ, जिस भाषा का उपयोग व्यापार संबंधी कार्यों को करने के लिए किया जाता है उन्हें हम कॉमर्शियल भाषा कहते हैं। जैसे कोबोल है, D B A S E है, ठीक है। कॉमर्शियल भाषाएँ वो भाषाएँ होती है जिनका उपयोग या जिन भाषाओं का उपयोग व्यापार से संबंधित कार्यों को करने के लिए किया जाता है। तो जिन भाषाओं का उपयोग व्यापार संबंधित कार्यों को करने के लिए किया जाता है उन्हें हम कॉमर्शियल भाषाएँ कहते हैं, जैसे कोबोल है और D B A S E है। उसके बाद हम बात करते हैं विशेष उद्देश्य भाषा। विशेष कार्यों को करने के लिए जो भाषाएँ डिजाइन की गई हैं, विशेष कार्यों को करने के लिए, कुछ स्पेसिफिक काम को करने के लिए, कुछ स्पेसिफिक प्रोग्राम को करने, कंप्लीट करने के लिए जिन भाषाओं का विकास किया गया था उन्हें हम विशेष उद्देश्य भाषा कहते हैं, जिसमें ए पी थ्री सिक्स जीरो आ जाता है, लोगो आ जाता है, ठीक है। तो विशेष कार्यों को करने के लिए जो भाषाएँ डिजाइन की गई हैं उन्हें हम विशेष उद्देश्य भाषा कहते हैं, जिसमें ए पी तीन सौ साठ और लोगो ये दोनों भाषाएँ काउंट होती हैं। उसके बाद आता है बहुउद्देशीय भाषा। बहुउद्देशीय भाषा, इसमें वो भाषाएँ आती हैं जो मल्टीपर्पज़ के लिए तैयार की गई हैं, जिनका हम बहुत सारी जगह उपयोग कर सकते हैं, जो विभिन्न कार्यों को करने में काम आती हैं। तो बहुउद्देशीय भाषाएँ वो भाषाएँ जो विभिन्न प्रकारों को कार्य, विभिन्न प्रकार के कार्यों को करने की क्षमता रखती हैं। वे भाषाएँ जो विभिन्न प्रकार के कार्यों को करने की क्षमता रखती हैं उन्हें हम बहुउद्देशीय भाषा कहते हैं, जैसे बेसिक है, पास्कल है और पी एल फर्स्ट है, ठीक है। बहुउद्देशीय भाषा वो भाषाएँ जो विभिन्न प्रकार के कार्यों को करने के लिए तैयार की गई हैं। बहुउद्देशीय भाषाएँ वो भाषाएँ जो विभिन्न प्रकार के कार्यों को करने की क्षमता रखती हैं, उन्हें हम बहुउद्देशीय भाषा कहते हैं। ये मल्टीपर्पज लैंग्वेज होती हैं जिनका हम बहुत अलग-अलग जगह उपयोग कर सकते हैं, जिसमें बेसिक है, पास्कल है और पी एल फर्स्ट है।
उसके बाद हम बात करते हैं उच्च स्तरीय भाषाओं के एग्जाम्पल। कुछ बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जो हाई लेवल लैंग्वेज से संबंधित हैं, जैसे कोबोल है, फोटोन है, बेसिक है, सी है, सी प्लस प्लस है, जावा है, बेसिक है, पास्कल है, पी ई आर एल है, पी एच पी है, पाइथन है, रूबी है, विजुअल बेसिक है, ठीक है ना। कोबोल है, फोटोन है, बेसिक है, सी है, सी प्लस प्लस है, जावा है, बेसिक है, पास्कल है, पी ई आर एल है, पी एच पी है, पाइथन है, रूबी है, विजुअल बेसिक है। ये सारी की सारी वो भाषाएँ हैं जो हाई लेवल लैंग्वेज का उदाहरण है, ठीक है। तो कोबोल को, फोटोन को, बेसिक को, C, C plus plus, Java, basic, Pascal, Perl, P H P, Python, Ruby और विजुअल बेसिक, ये सारी की सारी किसका एग्जाम्पल है? हाई लेवल लैंग्वेज का उच्च स्तरीय भाषाओं के उदाहरण है। प्रोग्रामिंग भाषा को जनरेशन के आधार पर विभिन्न भागों में विभाजित किया गया। जितनी भी ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हैं इनको जनरेशन के आधार पर, मतलब पीढ़ियों के आधार पर अलग-अलग भागों में विभाजित कर दिया गया। किसके आधार पर? जनरेशन के आधार पर। जैसे पहली पीढ़ी की भाषा जिसको हम फर्स्ट जनरेशन लैंग्वेज बोलते हैं, जिसमें मशीनी भाषा या बाइनरी कोड आता है, ठीक है। जो पहली पीढ़ी की भाषा है उसमें कौन-कौन सी आती हैं? पहली पीढ़ी की भाषा में मशीनी भाषा आती है या बाइनरी कोड आता है। दूसरी पीढ़ी की भाषा जिसको हम सेकंड जनरेशन लैंग्वेज बोलते हैं, इसमें असेंबली भाषा आती है, ठीक है। तो जो पहली पीढ़ी की भाषा है जिसको हम फर्स्ट जनरेशन लैंग्वेज बोलते हैं, इसमें मशीनी भाषा या बाइनरी कोड काउंट होता है। सेकंड पीढ़ी की जो भाषा है जिसको हम सेकंड जनरेशन लैंग्वेज बोलते हैं, इसमें असेंबली भाषा काउंट होती है। उसके बाद आता है तीसरी पीढ़ी की भाषा, थर्ड जनरेशन लैंग्वेज, इसमें आता है C, C plus plus, Java, Python, P H P, Perl, Basic, Pascal, Fortran, Algol, COBOL, ठीक है ना। तो सी है, सी प्लस प्लस है, जावा है, पाइथन है, पी एच पी है, पार्ले है, बेसिक है, पास्कल है, फोर्टन है, एलॉग है, एल्गोल, ठीक है, और कोबोल है। ये सारी की सारी कौन सी भाषाएँ हैं? ये सारी की सारी भाषाएँ हैं तीसरी पीढ़ी की भाषा, जिसको हम थर्ड जनरेशन लैंग्वेज बोलते हैं। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर ये क्यों पढ़ा रहे हो आप, पहली पीढ़ी की भाषा, दूसरी पीढ़ी की भाषा, तीसरी पीढ़ी की भाषा। देखो ऐसे एक बार नहीं कई बार क्वेश्चन पूछ चुका है कि आपस में मिलान करो कौन सी भाषा पहली पीढ़ी की है, कौन सी भाषा दूसरी पीढ़ी की है, कौन सी भाषा तीसरी पीढ़ी की है। या फिर ऐसे भी क्वेश्चन आ चुका कि निम्न चार भाषाओं में से कौन सी भाषा है जो तीसरी पीढ़ी से संबंध रखती है, ठीक है, या निम्न चार भाषाओं में से कौन सी भाषा है जो तीसरी पीढ़ी की भाषा नहीं है। ऐसे भी क्वेश्चन आ चुका है।
चौथी पीढ़ी की भाषा जिसको हम फोर्थ जनरेशन लैंग्वेज बोलते हैं, जिसमें ए बी ए पी आ जाती है, यूनिक्स आ जाती है, एस क्यू एल आ जाता है, पी एल या एस क्यू एल आ जाता है, ओरेकल रिपोर्टर्स आ जाता है या फिर आर आ जाता है। ठीक है, चौथी पीढ़ी की भाषा में ए बी ए पी आ जाती है, यूनिक्स आ जाता है, एस क्यू एल आ जाता है, पी एल एस क्यू एल आ जाता है, ओरेकल रिपोर्टर्स आ जाता है और आर आ जाती है। तो ये वो लैंग्वेज हैं जो चौथी पीढ़ी की भाषा है। कौन कौन सी? A B A P, Unix, S Q L, Oracle reporters और आर. ये सारी की सारी वो भाषा हैं जो चौथी पीढ़ी की भाषाएँ हैं। उसके बाद आता है पांचवी पीढ़ी की भाषा जिसको हम फिफ्थ जनरेशन लैंग्वेज बोलते हैं। इसमें प्रोलॉग आ जाता है, ओ पी एस फाइव आ जाता है और बुद्ध आ जाता है। बुद्ध है, ओ पी एस फाइव है, प्रोलॉग है। ये वो भाषाएँ हैं जो पांचवी पीढ़ी की भाषाएँ हैं जिनको हम फिफ्थ जनरेशन लैंग्वेज बोलते हैं। ठीक है, तो अब देखो आपको एक बेसिक सा नॉलेज ये होना चाहिए, आपको ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए कि पहली पीढ़ी की भाषा कौन-कौन सी है, दूसरी पीढ़ी की भाषा कौन-कौन सी है, तीसरी पीढ़ी की भाषा कौन-कौन सी है, चौथी पीढ़ी की भाषा कौन-कौन सी है और पांचवी पीढ़ी की भाषा कौन-कौन सी है। इन सभी का आपको खुद को बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। ठीक है, यहाँ तक का समझ में आ गया। और इन भाषाओं को याद करने का कि पहली पीढ़ी की तो ये तो आपको पता होगा, मशीनी भाषा या बाइनरी कोड पहली पीढ़ी की थी, असेंबली भाषा दूसरी पीढ़ी की थी, तीसरी पीढ़ी, चौथी पीढ़ी और पांचवी पीढ़ी। इन भाषाओं को याद करने का कोई तरीका नहीं है। आप चाहो तो खुद बना सकते हो, मेरे से बना नहीं, इसलिए मैंने इनको डायरेक्टली रटा ही था। ठीक है, तो पहली से पांचवी तक की पीढ़ी है, इनकी जो भाषाएँ हैं, पहली पीढ़ी में मशीनी भाषा आ जाती है जिसको बाइनरी कोड बोल देते हैं, दूसरे में असेंबली भाषा हो जाती है जिसको हम नोमनिक कोड बोल देते हैं, तीसरी, चौथी और पांचवी, इन तीन पीढ़ियों की भाषा को आपको केवल खुद को याद करना है। अब वो आप पर डिपेंड करता है कि आप कोई मेथड बना के याद करते हो या आप डायरेक्टली रटते हो, एज you wish, जैसा आप चाहो वैसा करो, लेकिन इनको याद करना है आपको। अब यहाँ पर हम बात करने वाले हैं तीसरी और चौथी पीढ़ी की भाषाओं में अंतर। ठीक है ना, जो तीसरी और चौथी पीढ़ी की भाषा है ना, इसमें एक बहुत बड़ा अंतर देखने को मिला था। तीसरी पीढ़ी की भाषा में और चौथी पीढ़ी की भाषा में एक बहुत बड़ा अंतर देखने को मिला। और देखो मैं आपका एक बेसिक सा कॉन्सेप्ट और क्लियर कर देता हूँ। क्वेश्चन आ जाए कि पहली पीढ़ी की भाषा से में प्रोग्रामिंग करने से छुटकारा किसने दिलाया था। मैं ध्यान से सुनना मेरे क्वेश्चन को। पहली पीढ़ी की भाषा में प्रोग्रामिंग करने से छुटकारा कौन सी भाषा ने दिलाया? तो पहली पीढ़ी की भाषा कौन सी है? मशीनी भाषा है। और मशीनी भाषा में प्रोग्रामिंग करने से छुटकारा किसने दिलाया था? असेंबली भाषा ने।
क्वेश्चन आ सकता है कि असेंबली भाषा में प्रोग्रामिंग करने से छुटकारा कौन सी पीढ़ी की भाषा ने दिलाया? तो वो था तीसरी जनरेशन की लैंग्वेज ने। क्योंकि पहली जनरेशन के बाद दूसरी जनरेशन क्यों बनी? क्योंकि हम पहली जनरेशन से क्या थे, सेटिस्फाई नहीं थे। फिर तीसरी जनरेशन क्यों आई? क्योंकि हम दूसरे जनरेशन की लैंग्वेजों से सेटिस्फाई नहीं थे। फिर चौथी जनरेशन क्यों आई? क्योंकि हम तीसरी जनरेशन के लैंग्वेजों से सेटिस्फाई नहीं थे। और फिर पांचवी जनरेशन क्यों आई? क्योंकि हम चौथी जनरेशन की लैंग्वेज से सेटिस्फाई नहीं थे। ठीक है, तो ये इस तरीके से पाँच जनरेशन की लैंग्वेज बनी थी। तीसरी पीढ़ी की भाषा में टेक्सचुअल वातावरण था, जबकि चौथी पीढ़ी की भाषा में विजुअल वातावरण था। ये दोनों बातें आपको पता होनी चाहिए कि तीसरी पीढ़ी की भाषा में टेक्सचुअल वातावरण था और चौथी पीढ़ी की भाषा में विजुअल वातावरण था। टेक्सचुअल वातावरण, विजुअल वातावरण। तीसरी पीढ़ी की भाषा में टेक्सचुअल वातावरण था, चौथी पीढ़ी की भाषा में विजुअल वातावरण था। I D E integrated development environment, ये चौथी पीढ़ी की भाषा से संबंधित है। I D E integrated development environment, ये चौथी पीढ़ी की भाषा से संबंधित है। ठीक है, तो इस तरीके से ये एक बेसिक सा अंतर था तीसरी और चौथी पीढ़ी की भाषा में। लैंग्वेज का टॉपिक जो कंप्यूटर की लैंग्वेज थी कंप्लीट हो चुका है। Higher level language, low level language, language की जनरेशन, लो लेवल लैंग्वेज कौन कौन सी हैं, हाई लेवल लैंग्वेज कौन कौन सी हैं, ये आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। ठीक है, ट्रांसलेटर वगैरह है ये हम आगे पढ़ेंगे। ठीक है, ये मैं आपको पढ़ा दूँगा, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेने का ट्रांसलेटर के बारे में भी, क्योंकि यहाँ पर मैंने कोशिश किया है हर एक चीज़ को बिल्कुल सीक्वेंस से पढ़ाने की। ठीक है, कौन सी चीज़ को हम कहाँ पर पढ़ाएँ जिससे कि हम कंफ्यूज ना हो, इन चीज़ों का मैंने बहुत स्पेशली तरीके से ध्यान में रखा है। और जो मेरी आप बुक खरीदोगे ना, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपनी बुक का लिंक डाल रखा है, यूजीसी नेट के फर्स्ट पेपर की बुक है मेरी खुद की। तो आप जब मेरी बुक को पढ़ोगे ना तो वहाँ पर भी आपको कुछ इस ऐसी स्पेशल स्पेशल चीज़ें देखने को मिलेंगी जो आपके कन्फ्यूजन को दूर करेंगी। ठीक है, तो यहाँ पर हम सॉफ्टवेयर के बारे में पढ़ने वाले हैं। सॉफ्टवेयर क्या होता है, देखो सॉफ्टवेयर क्या है। सॉफ्टवेयर आपके दिमाग में भी आता होगा, आपने बहुत सारे एप्लीकेशन इंस्टॉल करते होंगे, आपके मोबाइल के कभी सॉफ्टवेयर उड़ जाते होंगे, कभी आप अपने लैपटॉप में सॉफ्टवेयर डलवा के लेके आते होंगे, कई बार आपका लैपटॉप हैंग हो जाता है फिर सॉफ्टवेयर डलवाते हो, किसी सॉफ्टवेयर की वजह से आपका सिस्टम ख़राब हो जाता है, कोई सॉफ्टवेयर कमज़ोर होने की वजह से आपकी कंप्यूटर की प्रोसेसिंग स्पीड कम हो जाती है।
तो software बहुत तरीके से हमारे जो सिस्टम है, कंप्यूटर सिस्टम है, उसको प्रभावित करता है। बहुत सारे कार्य हैं, तरीके हैं जिनसे ये हमारे कंप्यूटर सिस्टम को क्या करता है, प्रभावित करता है। तो अब हम software के बारे में पढ़ेंगे यहाँ पर, और इस क्लास में मैं पूरा कोशिश करूँगा software के टॉपिक को भी बिल्कुल कंप्लीट करवाने की, ठीक है। जो आपको एक सरप्राइज मिलेगा। सरप्राइज क्या मिलेगा कि आज लैंग्वेज और software दो टॉपिक एक साथ कंप्लीट हो रहे हैं, आज ही मिल जाएगा ये सरप्राइज आपको। तो software, software एक निर्देशों का या प्रोग्राम्स का वह समूह है। software क्या है? निर्देशों का या प्रोग्रामों का एक ऐसा समूह है जो कंप्यूटर के किसी कार्य विशेष को पूरा करने का निर्देश देता है। software क्या होता है? एक प्रोग्रामों का, निर्देशों का क्या है, एक समूह है। software क्या है? प्रोग्रामों का या निर्देशों का एक समूह है जो कंप्यूटर को किसी भी काम को करने के लिए क्या करता है, विशेष रूप से निर्देशित करता है। software क्या है? निर्देशों या प्रोग्रामों का समूह है जो कंप्यूटर को किसी भी काम को कंप्लीट करने के लिए क्या देता है, निर्देश देता है, उसको डायरेक्शन देता है कि ला भाई ये काम तू इस तरीके से कर। यह यूजर को कंप्यूटर पर काम करने की क्षमता प्रदान करता है। software क्या करता है? software नहीं होंगे तो हम कंप्यूटर पर काम ही नहीं कर पाएंगे। हम कंप्यूटर में कैलकुलेटर यूज करते हैं, कैलकुलेटर क्या है? एक software है, ठीक है। हम यूट्यूब चलाते हैं, यूट्यूब चलाने का जो प्लेटफॉर्म है वो एक software है, है ना। तो software क्या करता है? प्रोग्रामर को कंप्यूटर काम करने की क्षमता प्रदान करता है, उसको इतनी कैपेसिटी देता है जिससे कि वो कंप्यूटर पर बहुत ही सही वे में काम कर सके। software के बिना कंप्यूटर हार्डवेयर का एक निर्जीव बक्सा मात्र है। software के बिना जो कंप्यूटर है ना, वो हार्डवेयर का एक निर्जीव बक्सा है। यदि आपके लैपटॉप में, यदि आपके फ़ोन में मैं सारे के सारे software को हटा दूं, आपके फ़ोन से सारे के सारे software मैं हटा दूं, आप मोबाइल फ़ोन का कुछ भी काम नहीं कर पाओ, ले पाओगे। कॉलिंग वाला software हटा दूं, टेक्स्ट मैसेज वाला हटा दूं, जितने भी आपके मोबाइल फ़ोन के software उन सभी को मैं उड़ा दूं, आपका जो फ़ोन है ना वो फ़ोन नहीं रहेगा, फिर एक डब्बा बन जाएगा जो किसी काम का नहीं रहेगा। ऐसे ही आपके लैपटॉप या पीसी का मैं पूरे के पूरे software को यदि मैं उड़ा दूं, डिलीट कर दूं, तो आपका जो लैपटॉप है, जो पीसी है ना, वो किसी काम का नहीं रहेगा, वो एकमात्र ऐसा डब्बा सा बन जाएगा। software का प्राथमिक उद्देश्य डेटा को सूचना में बदलना, software के निर्देशानुसार ही हार्डवेयर कार्य करता है। software का जो प्राथमिक उद्देश्य होता है वो क्या होता है? डेटा को सूचना में बदलना होता है। software का प्राथमिक उद्देश्य क्या होता है? डेटा को डाटा को सूचना में बदलना होता है। साफ्टवेयर के निर्देशानुसार ही हार्डवेयर कार्य करते हैं। जैसे साफ्टवेयर निर्देश देता है, बिल्कुल ठीक उसी तरीके से हार्डवेयर काम करता है। एक तरीके से साफ्टवेयर हम बोल सकते हैं हमारे जो मन की फीलिंग होती है, जो दिमाग है ना अपना, वो एक तरीके से साफ्टवेयर है। हमारा दिमाग कहता है कि हाथ ऊपर उठ, तुरंत अपना जो हार्डवेयर हाथ है वो ऊपर उठ जाता है। हमारा दिमाग कहता है कि सामने जो लड़की खड़ी है उसको धीरे से टच कर, अपना हाथ जाता है हार्डवेयर के रूप में, उसको टच करके आ जाता है। ठीक है, हमारे दिमाग ने जो कहा ना, हाथ वही काम करता है। जो काम हाथ टच करने की जगह हमारे दिमाग ने कह दिया कि लड़की के चांटा लगा, वो चांटा लगा देगा। ठीक है ना। तो साफ्टवेयर क्या होता है? साफ्टवेयर का प्राथमिक उद्देश्य डाटाओं को सूचना में बदलना होता है। साफ्टवेयर के निर्देशा के अनुसार, जैसे साफ्टवेयर निर्देश देता है बिल्कुल ठीक उसी के अनुसार हार्डवेयर काम करते हैं। जो जो निर्देश साफ्टवेयर देता है बिल्कुल ठीक उसी वे में उसी के अनुसार हार्डवेयर काम करते हैं। साफ्टवेयर और हार्डवेयर के बीच संचार स्थापित करने को इंटरफेस कहते हैं। इंटरफेस, इंटरफेस लिख दिए यहाँ पर, इंटरफेस होगा। साफ्टवेयर हार्डवेयर के बीच में संचार स्थापित करने को हम क्या कहते हैं? इंटरफेस कहते हैं। तो आपको ध्यान रखना इंटरफेस क्या होता है, साफ्टवेयर और हार्डवेयर के बीच में संचार स्थापित करना ही इंटरफेस कहलाता है। कंप्यूटर साफ्टवेयर के बहुत सारे प्रकार हैं, जिसमें सबसे पहला सिस्टम साफ्टवेयर है, दूसरा एप्लीकेशन साफ्टवेयर है। ठीक है, ध्यान रहे कंप्यूटर साफ्टवेयर के टोटल दो प्रकार होते हैं। कितने? दो प्रकार। आपको कई जगह यूटिलिटी साफ्टवेयर भी देखने को मिलेगा। ठीक है, यहाँ पर देखो अलग अलग बुकों पर डिपेंड करता है। कुछ बुकों में ये तीन साफ्टवेयर माना है, लेकिन कुछ बुकों में इन दो को ही साफ्टवेयर माना है। यूटिलिटी को इन दोनों का एक भाग माना है, दोनों में से किसी एक का भाग माना है। यदि हम कोटा ओपन की जो बुक है, वर्धमान यूनिवर्सिटी वाली जो बुक है, जब आप आर सी I T का कोर्स करते हैं, उसमें जो वर्धमान यूनिवर्सिटी के, के द्वारा आपको जो बुक दी जाती है कंप्यूटर की, उसके अकॉर्डिंग यदि हम बात करते हैं तो कंप्यूटर साफ्टवेयर टोटल दो प्रकार के बताए गए हैं। कितने प्रकार के? दो प्रकार के। एक है सिस्टम साफ्टवेयर और दूसरा है एप्लीकेशन साफ्टवेयर। ठीक है, क्योंकि जो वर्धमान यूनिवर्सिटी वाली बुक है, कोटा ओपन वाली गवर्नमेंट बुक है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक है, जिसके बेस पर आप ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। सिस्टम साफ्टवेयर, सिस्टम साफ्टवेयर ऐसे प्रोग्राम्स को कहा जाता है जिनका काम कंप्यूटर को चलाने और उसके काम करने योग्य बनाए रखना है। सिस्टम साफ्टवेयर का मतलब क्या होता है? कंप्यूटर के सिस्टम को काम करवाना, कंप्यूटर के सिस्टम पर कंट्रोल करना। तो सिस्टम साफ्टवेयर, सिस्टम साफ्टवेयर ऐसे प्रोग्राम को कहा जाता है जिनका काम कंप्यूटर को चलाना और उसे काम करने योग्य बनाना है।
सिस्टम सॉफ्टवेयर कंप्यूटर पर हार्डवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को चलाने में मदद करता है। जो सिस्टम सॉफ्टवेयर है ना, वो कंप्यूटर पर हार्डवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर दोनों को चलाने में मदद करता है। कौन? System software. System software computer पर हार्डवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर दोनों को चलाने में मदद करता है। सिस्टम सॉफ्टवेयर ही हार्डवेयर में जान डालता है। हार्डवेयर को काम कराने का काम, हार्डवेयर को चलाने का काम कौन करता है? सिस्टम सॉफ्टवेयर करता है। सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या है? सिस्टम को कंट्रोल कर रहा है वो। कंप्यूटर का जो भी सिस्टम है ना, कंप्यूटर का जितना भी सिस्टम है, उस सारे सिस्टम को कौन कंट्रोल करता है? सिस्टम सॉफ्टवेयर करता है। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर कंप्यूटर पर हार्डवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को चलाने में मदद करता है। सिस्टम सॉफ्टवेयर ही हार्डवेयर में जान डालता है। सिस्टम सॉफ्टवेयर ही कंप्यूटर और उपयोगकर्ता के बीच में एक इंटरफेस का काम करता है। सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या करता है? कंप्यूटर और उपयोगकर्ता के बीच में इंटरफेस का काम करता है। इन दोनों के बीच में लिंक बनाने का काम करता है। कंप्यूटर और उपयोगकर्ता के बीच में संबंध बनाने का काम करता है। सिस्टम सॉफ्टवेयर सभी सॉफ्टवेयर का क्या है? बेस है, आधार है। कंप्यूटर, लैपटॉप, फोन जितने इसमें जितने भी सॉफ्टवेयर होते हैं उन सभी का आधार क्या है? सिस्टम सॉफ्टवेयर है। सिस्टम सॉफ्टवेयर पहले उपयोगकर्ता से सूचना का आदान प्रदान करता है और फिर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के साथ काम करता है। सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या काम करता है? सिस्टम सॉफ्टवेयर सबसे पहले उपयोगकर्ता के साथ सूचनाओं का आदान प्रदान करता है और फिर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के साथ काम करता है। सिस्टम सॉफ्टवेयर पहले उपयोगकर्ता से सूचना का आदान प्रदान करता है और फिर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के साथ काम करता है। सिस्टम सॉफ्टवेयर कंप्यूटर को अपने आंतरिक संसाधनों का प्रबंधन करने में मदद करता है। सिस्टम सॉफ्टवेयर पहले उपयोगकर्ता से सूचना का आदान प्रदान करता है और फिर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के साथ काम करता है। सिस्टम सॉफ्टवेयर कंप्यूटर को अपने आंतरिक संसाधनों का प्रबंधन करने में भी मदद करता है। प्रबंधन का मतलब है मैनेजमेंट करने में, मैनेज करने में भी मदद करता है। सिस्टम सॉफ्टवेयर के टोटल पाँच महत्वपूर्ण घटक हैं। इन पाँचों के पाँचों घटकों को आप पढ़ लेते हैं कि सिस्टम सॉफ्टवेयर के कौन-कौन से महत्वपूर्ण घटक हैं। सबसे पहला है ऑपरेटिंग सिस्टम, दूसरा है डिवाइस ड्राइव, तीसरा है फर्मवेयर, चौथा है अनुवादक ट्रांसलेटर और पांचवा है यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। ठीक है, देखो मैंने आपको पहले भी बताया था, अब दोबारा से बता रहा हूं मैं। वर्धमान यूनिवर्सिटी वाली जो बुक है उसमें यूटिलिटी सॉफ्टवेयर को सिस्टम सॉफ्टवेयर का ही एक घटक माना गया है। ठीक है, तो सबसे पहले मैं बता दूं आपको सिस्टम सॉफ्टवेयर के पांच प्रमुख घटक operating system, device drive, firmware, translator और यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। सबसे पहले हम पढ़ते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम ओएस के बारे में। ऑपरेटिंग सिस्टम सिस्टम सॉफ्टवेयर है एक। क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है? एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है जो कंप्यूटर हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर संसाधनों, इनपुट, आउटपुट, मेमोरी, सीपीयू आदि का प्रबंधन और कंप्यूटर प्रोग्राम के लिए आम सेवाएँ प्रदान करता है। ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम सिस्टम सॉफ्टवेयर है, यह कंप्यूटर हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर संसाधनों को मैनेज करता है, कंप्यूटर प्रोग्राम के लिए आम नॉर्मल सी सेवाएँ प्रदान करता है। आम का मतलब है नॉर्मल सी सेवाएँ। यह कंप्यूटर और उपयोगकर्ता के बीच में इंटरफेस का काम करता है। ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है? कंप्यूटर और उपयोगकर्ता के बीच में इंटरफेस का काम करता है। ऑपरेटिंग सिस्टम का मुख्य कार्य उपयोगकर्ता के निर्देशों को कंप्यूटर तक पहुंचाना और कंप्यूटर द्वारा दिए गए परिणामों एवं संदेश को उपयोगकर्ता तक पहुंचाना होता है। ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम का काम क्या होता है? ऑपरेटिंग सिस्टम का सबसे मेन काम क्या होता है? उपयोगकर्ता के निर्देशों को कंप्यूटर तक पहुंचाना होता है। ऑपरेटिंग सिस्टम का सबसे मुख्य कार्य होता है उपयोगकर्ता के द्वारा जो निर्देश दिए जाते हैं उन निर्देशों को कंप्यूटर तक पहुंचाना तथा कंप्यूटर के द्वारा जो निर्देश दिए जाते हैं, कंप्यूटर के द्वारा जो परिणाम दिया जाता है। हमने क्या किया? कंप्यूटर को निर्देश दिया, हमारे निर्देशों को ऑपरेटिंग सिस्टम ने क्या किया? कंप्यूटर तक पहुंचाया। ठीक है, हमने क्या किया? कंप्यूटर को निर्देश दिया, हमारे निर्देशों को कंप्यूटर ने क्या किया? ऑपरेटिंग सिस्टम तक, सॉरी, ऑपरेटिंग सिस्टम ने क्या किया? कंप्यूटर तक पहुंचाया। कंप्यूटर ने हमारे निर्देशों के अनुसार हमारे डाटाओं के ऊपर काम किया, काम करने के बाद में एक रिजल्ट निकाला। तो फिर ऑपरेटिंग सिस्टम क्या करता है? ऑपरेटिंग सिस्टम कंप्यूटर ने जो रिजल्ट निकाला ना, उस रिजल्ट को हमारे तक पहुंचाने का काम करता है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम क्या काम कर रहा है? हमारे निर्देशों को कंप्यूटर तक पहुंचाने का काम, कंप्यूटर के द्वारा प्रोसेस करने के बाद जो रिजल्ट बना है उस रिजल्ट को वापस हम तक पहुंचाने का काम कौन करता है? ऑपरेटिंग सिस्टम करता है। कंप्यूटर में सबसे पहले ऑपरेटिंग सिस्टम को ही इंस्टॉल किया जाता है। कंप्यूटर में सबसे पहले इंस्टॉल किया जाता है किसको? ऑपरेटिंग सिस्टम को। विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम कंप्यूटर पर सबसे अधिक और सबसे व्यापक रूप से काम करने वाला ऑपरेटिंग सिस्टम है। जो विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम है ना, कौन सा? विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम, ये कंप्यूटर पर सबसे ज़्यादा और सबसे व्यापक रूप में काम करने वाला एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। ऑपरेटिंग सिस्टम के एग्जाम्पल बताऊं, जैसे माइक्रोसॉफ्ट विंडो है, गूगल एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम है, एप्पल ऑपरेटिंग सिस्टम है, आईओएस है, लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, एम एस डॉस है, यूनिक्स है, उबंटू है, मैक ऑपरेटिंग सिस्टम है। ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट विंडो है, गूगल एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम है, एप्पल आई ओ एस है, लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, एम एस डॉक है, डॉस है, यूनिक्स है, उबंटू है, मैक ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो ये सारे के सारे किसके एग्जाम्पल हैं? ऑपरेटिंग सिस्टम के एग्जाम्पल हैं। उसके बाद हम बात करते हैं ट्रांसलेटर के बारे में। देखो, मैंने जब अभी आपको लैंग्वेज पढ़ाया था ना, high level language, low level language, तो वहाँ पर मैंने ट्रांसलेटर की बात की थी। अब आपको आपके चाहने वाले की कसम, आपको अपनी गर्लफ्रेंड की कसम, बेबी की कसम, जानू की कसम, ठीक है, आपको अपने चाहने वाले की कसम आपको बताना है बिना चीटिंग के साथ कि ट्रांसलेटर का उपयोग हम कौन सी लैंग्वेज में करते हैं, हाई लेवल लैंग्वेज में या लो लेवल लैंग्वेज में। और आज मैं आपको एक सरप्राइज़ और दे देता हूँ। सरप्राइज़ ये है कि मेरी एंगेजमेंट हो चुकी है और जिसके साथ एंगेजमेंट हुई है बिल्कुल लोअर फैमिली से, वो लड़की बिल्कुल लोअर फैमिली से, क्योंकि दहेज के मैं बिल्कुल खिलाफ हूँ, मैं बिल्कुल भी दहेज नहीं लेना चाहता। तो जो लड़की है, <clears throat> मेरी केवल डिमांड ये थी कि लड़की थोड़ी सही हो, खूबसूरत हो, बहुत ज़्यादा खूबसूरत भी नहीं हो क्योंकि बहुत ज़्यादा मैं भी नहीं हूँ, मैं मेरे अकॉर्डिंग खूबसूरत हो और बिल्कुल लो फैमिली से हो, बिल्कुल इकोनॉमी लेवल बिल्कुल जीरो उनका। भाई जो लड़कियाँ बहुत अच्छे स्टैंडर्ड वाली फैमिली में रहती हैं उनके सारे के सारे सपने पूरे रहते हैं, उनको आप कुछ अलग नहीं दे सकते, उनको आप कुछ अलग नहीं दिखा सकते। लेकिन जो लड़कियाँ बिल्कुल जीरो लेवल से हैं, जिनका इकोनॉमी स्टैंडर्ड बिल्कुल लो है, जिन लड़कियों ने कभी सपना नहीं देखा कि हम ऐसी लाइफ भी जी सकते हैं आगे, आप ऐसी लड़कियों के साथ शादी करो यदि आपका फैमिली बैकग्राउंड अच्छा है तो। बिल्कुल मैंने ऐसे ही किया है। जिसके साथ मेरी शादी होने वाली है <coughs> वो भी फ़िलहाल में नेट की तैयारी कर रही है और मेरे बैच की स्टूडेंट है। अब मैं ये नहीं बताऊंगा कि इस बैच की स्टूडेंट या पिछले बैच वाली स्टूडेंट है, लेकिन है हमारे इसी फैमिली की एक कैंडिडेट और भाग्यवश वो बिल्कुल मेरी पड़ोसी है। मेरे घर से और उसके घर के बीच में ओनली दो किलोमीटर का अंतर है, मतलब उसका जो घर है मेरे घर से दो किलोमीटर दूर है। उसका इकोनॉमी बैकग्राउंड बिल्कुल जीरो है, बहुत ही गरीब घर कह सकते हैं हम, ऐसे घर से है वो। और खूबसूरत मेरे को चाहिए थी तो वो है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत भी नहीं है क्योंकि बहुत ज़्यादा तो मैं भी नहीं हूँ, लेकिन एवरेज मेरे अकॉर्डिंग वो सही है, जैसा मैं हूँ ना बिल्कुल ठीक मेरे अकॉर्डिंग है वो। और ये थी बातें। तो अब मेरी लाइफ है जो एक स्टेप आगे जा चुकी है।
अब भी नहीं सोच रहा था इतना जल्दी कुछ करने की, लेकिन हाँ मैंने लव मैरिज नहीं हुई है हमारी, ये ध्यान रखना, लव मैरिज नहीं है ये, ये अरेंज होगी। हम आपस में जानते थे, हमने घर वालों के सामने बात रखी, हमारे घर वालों ने भी एग्री कर दिया, हमारी बातें आगे बढ़ने लग गई। ठीक है, तो इस तरीके से ये एक छोटा सा प्रोसेस हुआ है और लाइफ एक नेक्स्ट लेवल पर एंट्री कर चुकी है। एक अलग तरीके का एक्साइटमेंट होने लग गए। कल फर्स्ट पेपर की क्लास नहीं हुई थी, उसका कारण ये था क्योंकि कल मैं उनके घर था। ठीक है, सवा ग्यारह बजे के आसपास मैं उनके घर ही था और मैं घर से निकल गया था लगभग आठ नौ बजे। जयपुर आ गया था। जयपुर आने के बाद में फिर तुरंत घर वालों ने बुलाया, फिर वहाँ गया, फिर उनके घर गया, फिर शाम को वापस जयपुर आया, फिर आज मॉर्निंग वाली क्लास मैं लेट ले रहा हूँ, सॉरी, हाँ ठीक है। तो ये थोड़ा सा प्रोसेस था। आज भी उसी से रिलेटेड क्या हमारे कपड़े देने का काम होता है, तो सुबह हम सिस्टर वगैरह यहीं रहती हैं और फैशन डिजाइनर है मेरी सिस्टर। आपको भी चाहो तो, आप भी चाहो तो अच्छी खासी ड्रेस बनवा सकते हो। मतलब अब वो इस टाइप की डिजाइनर बन गई कि आप फोटो भेजो वैसी ड्रेस बना देगी वो। और हो सकता है आप यदि स्कर्ट, टी शर्ट वगैरह और जंप सूट वगैरह बहुत सारी ड्रेस हैं, हो सकता है यदि आप पहनते हो तो हो सकता है बाई मिस्टेक आप उसकी बनाई हुई भी पहन रहे हो। तीन चार कंपनियों में काम करती है वो, पार्ट टाइम एक में बिल्कुल रेगुलर काम करती है और तीन में पार्ट टाइम तरीके से काम करती है। मेरे से एक साल छोटी है वो, एक साल छोटी है, बड़ी नहीं छोटी है। ट्रांसलेटर अनुवादक का मुख्य कार्य संकेतों या प्रोग्राम को कंप्यूटर द्वारा समझने योग्य भाषा में परिवर्तित करना होता है। ट्रांसलेटर का यूज हम क्यों करते हैं? ट्रांसलेटर का यूज हम करते हैं कि हमारी भाषा को कंप्यूटर की भाषा में कन्वर्ट करने, करने के लिए। जिस भाषा को हम समझते हैं, हमारे द्वारा समझे जाने वाली भाषा को कंप्यूटर के समझने योग्य बनाने के लिए। जिस भाषा को हम समझते हैं, हमने उस भाषा में कंप्यूटर को डायरेक्शन दिया, कंप्यूटर को डाटा दिया, लेकिन उन निर्देशों को, उन डाटाओं को कंप्यूटर नहीं समझ पाया। क्यों? क्योंकि वो कंप्यूटर की भाषा में नहीं थे। हमने क्या किया, एक ट्रांसलेटर का यूज किया। ट्रांसलेटर ने क्या किया, हमारी भाषा को कंप्यूटर की भाषा में कन्वर्ट कर दिया, मशीनी भाषा में कन्वर्ट कर दिया, कंप्यूटर उसको बिल्कुल आसानी से समझ गया। अनुवादक सामान्यतः उच्च स्तरीय भाषाओं को मशीनी भाषा में परिवर्तित करता है। देखो जो ट्रांसलेटर है ना, वो हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है, और ट्रांसलेटर है जो हाई लेवल लैंग्वेज को हाई लेवल लैंग्वेज में भी कन्वर्ट करता है। दोनों बातें आपको ध्यान रखना है। आप ट्रांसलेटर की मदद से एक हाई लेवल लैंग्वेज को दूसरे हाई लेवल लैंग्वेज में भी कन्वर्ट कर सकते हो और हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में भी कन्वर्ट कर सकते हो।
ट्रांसलेटर सामान्यतः तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है असेंबलर, दूसरा होता है कंपाइलर और तीसरा होता है इंटरप्रेटर। असेंबलर, कंपाइलर और इंटरप्रेटर। अब मैं इनको डिटेल से बताता हूँ एक एक करके। सबसे पहले हम पढ़ते हैं असेंबलर के बारे में। असेंबलर क्या होता है? असेंबलर नाम से पता चल रहा है, assembler assembly, assembler assembly, assembler assembly, इस तरीके से लिंक करके याद कर लो आप कि असेंबलर असेंबली, असेंबलर असेंबली। तो असेंबलर क्या काम करता है? असेंबली भाषा को मशीनी भाषा में परिवर्तित करता है। ठीक है, असेंबलर क्या करता है? असेंबली भाषा को मशीनी भाषा में कन्वर्ट करता है। अब असेंबली भाषा में हम कौन से कोड का यूज करते हैं? असेंबली भाषा में हम यूज करते हैं नोमोनिक कोड का। और मशीनी भाषा में कौन से कोड का यूज होता है? बाइनरी कोड का। तो अब हम ऐसा भी कह सकते हैं कि असेंबलर असेंबली भाषा को मशीनी भाषा में कन्वर्ट करता है, ट्रांसलेट करता है, या असेंबलर नोमोनिक कोड को बाइनरी कोड में ट्रांसलेट करता है। दोनों बातें बोल सकते हैं कि असेंबलर असेंबली भाषा को मशीनी भाषा में परिवर्तित करता है या असेंबलर नोमोनिक कोड को बाइनरी कोड में परिवर्तित करता है। दोनों बातें हम बिल्कुल कंफर्ट जोन से बोल सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं कंपाइलर। कंपाइलर कंपाइलर सामान्यतः दो तरीके से काम करता है। दूसरा ट्रांसलेटर है कंपाइलर। कंपाइलर है जो सामान्यतः दो तरीके से काम करता है। पहला तरीका होता है एक हाई लेवल लैंग्वेज को दूसरी हाई लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करना। एक हाई लेवल लैंग्वेज है उसको दूसरी हाई लेवल लैंग्वेज में ट्रांसलेट करने का काम भी कंपाइलर करता है। कौन करता है? कंपाइलर करता है। कंपाइलर की मदद से हम एक हाई लेवल लैंग्वेज को दूसरी हाई लेवल लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर सकते हैं। और दूसरा काम क्या करता है कंपाइलर? एक हाई लेवल लैंग्वेज को मशीनी लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। ठीक है, हाई लेवल लैंग्वेज को मशीनी भाषा में कन्वर्ट करता है। अब ध्यान से सुनना भाई, कंपाइलर का एक तरीका एक हाई लेवल लैंग्वेज को दूसरी हाई लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करना, उसको हम क्या कहते हैं? सोर्स टू सोर्स कंपाइलर कहते हैं। मतलब एक सोर्स से दूसरे सोर्स में कन्वर्ट करना। ठीक है, सोर्स का मतलब क्या होता है? सोर्स का मतलब होता है स्रोत, जहां से हमने डाटा उठाए हैं। तो ये क्या काम कर रहा है भाई? एक हाई लेवल लैंग्वेज से दूसरी हाई लेवल लैंग्वेज में बदल रहा है। एक हाई लेवल लैंग्वेज से हमने दूसरी हाई लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट किया है, मतलब अभी भी ट्रांसलेट करने के बाद में भी इस सिचुएशन में कंप्यूटर उस भाषा को नहीं समझ सकता, हमारे निर्देशों को नहीं समझ सकता। यदि हम ट्रांसलेटर का, कंपाइलर का इस वे में यूज करते हैं तो ट्रांसलेट करने के बाद भी कंप्यूटर हमारे निर्देशों को नहीं समझेगा। क्यों नहीं समझेगा? क्योंकि हमने एक हाई लेवल लैंग्वेज से वापस दूसरे हाई लेवल लैंग्वेज में ट्रांसलेट किया है।
दूसरा तरीका आता है उच्च स्तरीय भाषा को मशीनी भाषा में कन्वर्ट करना, मतलब हाई लेवल लैंग्वेज को मशीनी लैंग्वेज में कन्वर्ट करना, हाई लेवल लैंग्वेज को मशीनी लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना। क्या करना? हाई लेवल लैंग्वेज को मशीनी लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना, इसको हम बोलते हैं स्टैंडर्ड कंपाइलर। क्या बोलते हैं? स्टैंडर्ड कंपाइलर बोलते हैं। स्टैंडर्ड कंपाइलर क्या काम कर रहा है? हाई लेवल लैंग्वेज को मशीनी लैंग्वेज में ट्रांसलेट करने का काम कर रहा है। स्रोत कोड या सोर्स कोड क्या होते हैं? जिस कंप्यूटर भाषा में मूल प्रोग्राम है उसे सोर्स भाषा या सोर्स कोड कहते हैं। भाई आपका जो प्रोग्राम है ना, वो जिस मूल भाषा में, उसको हम सोर्स कोड कहेंगे। जैसे मैं आपका सोर्स कोड बोलूं तो आपकी जो लोकल लैंग्वेज है ना, जिस भाषा को आपने सबसे पहले सीखा था वो क्या है? आपका सोर्स कोड है। लोकल लैंग्वेज क्या है? आपका सोर्स कोड है। मैंने ये हिंदी भाषा में लिखा है, ठीक है, आपने क्या किया, इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट कर लिया। इस पैराग्राफ को आपने क्या किया, इंग्लिश में ट्रांसलेट कर लिया। तो इस वाक्य का जो सोर्स कोड है, इस वाक्य भाषा, इस वाक्य का जो सोर्स कोड है, इस वाक्य का जो स्रोत कोड है वो क्या है? हिंदी वाली भाषा है, ठीक है। तो स्रोत कोड या सोर्स कोड क्या होता है? जिस भाषा में वो प्रोग्राम मूल रूप से था, ठीक है ना, मूल रूप से प्रोग्राम जिस भाषा में था उसको हम क्या कहते हैं? सोर्स भाषा कहते हैं, सोर्स कोड कहते हैं। एक होती है टारगेट लैंग्वेज, लक्ष्य भाषा, जिस भाषा में स्रोत कोड को बदला जाता है। हमने क्या किया, हाई लेवल लैंग्वेज से लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट कर दिया। तो हाई लेवल लैंग्वेज में कोई प्रोग्राम लिखा हुआ था, उस प्रोग्राम को हमने लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट कर दिया। तो जो हाई लेवल लैंग्वेज थी वो क्या था? हमारा सोर्स कोड था। हमने उस प्रोग्राम को हाई लेवल लैंग्वेज से किसमें कन्वर्ट कर दिया? मशीनी लैंग्वेज में कन्वर्ट कर दिया। तो जिस मशीनी लैंग्वेज में हमने कन्वर्ट किया ना, वो क्या है? टारगेट लैंग्वेज है, लक्ष्य भाषा है। हमारा लक्ष्य था कि हमें इस कोड को, इस प्रोग्राम को इस भाषा से इस भाषा में बदलना है। तो जिस भाषा में बदलना हमारा मेन टारगेट है उसको हम क्या कहते हैं? टारगेट लैंग्वेज कहते हैं। ऑब्जेक्ट कोड, लक्ष्य भाषा के कोड को ऑब्जेक्ट कोड कहते हैं। जो लक्ष्य भाषा है ना, उसका जो कोड है, जैसे स्रोत भाषा मूल भाषा है, स्रोत भाषा है जिसको हम सोर्स कोड कहते हैं, स्रोत भाषा को हम सोर्स कोड कहते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से टारगेट लैंग्वेज को, लक्ष्य भाषा को हम क्या कहते हैं? ऑब्जेक्ट कोड कहते हैं। ठीक है, स्रोत भाषा को हम सोर्स कोड कहते हैं, बिल्कुल ठीक उसी तरीके से लक्ष्य भाषा को हम ऑब्जेक्ट कोड कहते हैं। उसके बाद आता है डीकंपाइलर। देखो कंपाइलर और डीकंपाइलर दो शब्द हैं ये, आपको केवल याद नहीं करना है, इनको रटना नहीं है आपको, आपको अपना एक कॉमन सेंस का यूज करना है।
आपको यहाँ पर क्या करना है, थोड़ा सा अपना भेजा लगाना है, थोड़ा सा अपना दिमाग लगाना है शब्द के साथ, रटना नहीं है इसको। कंपाइलर मैंने समझा दिया, कंपाइलर क्या कर रहा है, ट्रांसलेट करने का काम कर रहा है। किसको, हाई लेवल लैंग्वेज को दूसरी हाई लेवल लैंग्वेज में, या हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में, ये काम कर रहा है कंपाइलर। ठीक है, कंपाइलर दो काम कर रहा है, एक हाई लेवल लैंग्वेज को दूसरी हाई लेवल लैंग्वेज में काम ट्रांसलेट करना, दूसरा काम कर रहा है, दूसरे तरीके से काम कर रहा है कि हाई लेवल लैंग्वेज को मशीनी लैंग्वेज में क्या करना, ट्रांसलेट करना। अब यहाँ पर हम डी कंपाइलर के बारे में पढ़ रहे हैं। डी कंपाइलर क्या कर रहा है, लो लेवल लैंग्वेज को हाई लेवल लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर रहा है। किसको, लो लेवल लैंग्वेज को हाई लेवल लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर रहा है। कौन, डी कंपाइलर। तो डी कंपाइलर क्या काम कर रहा है, लो लेवल लैंग्वेज को हाई लेवल लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर रहा है। ठीक है, तो कंपाइलर क्या काम करता है, हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में क्या करता है, ट्रांसलेट करता है। और डीकम्पाइलर कंपाइलर का जस्ट अपोजिट है। डीकम्पाइलर क्या है, कंपाइलर का जस्ट अपोजिट है, मतलब लो लेवल लैंग्वेज को हाई लेवल लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर रहा है। इंटरप्रेटर उच्च स्तरीय भाषा को मशीनी भाषा में कन्वर्ट करता है। इंटरप्रेटर भी क्या काम करता है, इंटरप्रेटर भी हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में ही ट्रांसलेट करता है। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आया होगा कि कंपाइलर भी वही काम कर रहा है, हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर रहा है, और इंटरप्रेटर भी हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में ही ट्रांसलेट कर रहा है, फिर इंटरप्रेटर क्यों बनाया जब दोनों काम सेम कर रहे हैं, फिर नया बनाने की जरूरत क्या थी, कंपाइलर ही काम ले लेते आप। अरे भाई रुको, है थोड़ा सा अंतर दोनों में, मैं बताता हूँ इंटरप्रेटर और कंपाइलर के बीच में जो अंतर है उसको। कंपाइलर क्या काम करता है, कंपाइलर पूरे सोर्स कोड को एक साथ मशीनी भाषा में अनुवादित कर देता है, जबकि इंटरप्रेटर एक एक लाइन को पढ़कर मशीनी कोड में अनुवादित करता है। देखो कंपाइलर और इंटरप्रेटर में सबसे बड़ा अंतर क्या है, कंपाइलर क्या करता है, पूरे के पूरे प्रोग्राम को एक साथ पढ़ता है। जैसे आपने दो पेज की पीडीएफ थी और आपका टारगेट है कि इस दो पेज की पीडीएफ को हमें हाई लेवल लैंग्वेज से लो लेवल लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना है, तो कंपाइलर क्या करता है, उस दो पेज की पीडीएफ को एक साथ पढ़ता है, ठीक है, और उस दो पेज की पीडीएफ को एक साथ पढ़कर एक साथ ही मशीनी भाषा में कन्वर्ट या ट्रांसलेट कर देता है। ये काम कौन करता है, कंपाइलर। जबकि इंटरप्रेटर क्या काम करता है, एक एक लाइन को करता है। जैसे पहले इस लाइन को पढ़ेगा, फिर इस लाइन को लो लेवल लैंग्वेज में ट्रांसलेट करेगा, फिर इस लाइन को पढ़ेगा, फिर इसको ट्रांसलेट करेगा, फिर इस लाइन को पढ़ेगा, फिर इस लाइन को ट्रांसलेट करेगा, फिर इस लाइन को पढ़ेगा, इसको ट्रांसलेट करेगा। ठीक है, कंपाइलर क्या करता है, पूरे प्रोग्राम को एक साथ पढ़ता है और उसको तुरंत लो लेवल लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर देता है। जबकि इंटरप्रेटर क्या काम करता है, लाइन टू लाइन पढ़ता है, लाइन टू लाइन ट्रांसलेट करता है।
अब देखो सबसे स्पेशल बात, कंपाइलर पूरे कोड को अनुवादित करने के बाद सभी एरर को एक साथ दिखाता है। दो पेज का पीडीएफ था, कंपाइलर ने पूरे पेज, दोनों के दोनों पेजों को एक साथ पढ़ा, एक साथ उसने क्या कर दिया, ट्रांसलेट कर दिया, और उन दो पेजों के बीच में जो भी गलतियां आई ना, उन सभी को एक साथ दिखा दिया। लेकिन इंटरप्रेटर क्या काम करता है, लाइन टू लाइन पढ़ता है और लाइन टू लाइन ट्रांसलेट करता है। जैसे इस लाइन को पढ़ा इंटरप्रेटर, इस लाइन को उसने क्या कर दिया, ट्रांसलेट कर दिया। अब इस लाइन में जो गलतियां थी ना, उन गलतियों को दिखा दिया इंटरप्रेटर ने कि भाई ये ये गलतियां, इन गलतियों को सुधारो। सबसे खास बात यही है कि इंटरप्रेटर नेक्स्ट लाइन पर तब जाएगा जब आप पिछली लाइन की गलतियों को सुधारोगे। यदि आपने पिछली लाइन की गलतियों को नहीं सुधारा तो इंटरप्रेटर नेक्स्ट लाइन में नहीं जाएगा। यह सबसे खास बात है इंटरप्रेटर की। कंपाइलर पूरे प्रोग्राम को एक साथ पढ़कर दूसरी भाषा में कन्वर्ट कर देता है। जो भी त्रुटियां होती है, जो भी एरर होते हैं, उन सभी को एक साथ इंडिकेट कर देता है और आराम से आप अपने इच्छा अनुसार उनको सही करते रहो। जबकि इंटरप्रेटर क्या करता है, पूरे प्रोग्राम को लाइन टू लाइन, सबसे पहले एक लाइन को दूसरी लैंग्वेज में ट्रांसलेट करेगा, फिर दूसरी लाइन को फिर ट्रांसलेट करेगा। मतलब जो इंटरप्रेटर है वो लाइन टू लाइन ट्रांसलेट करने का काम करता है, ठीक है, और लाइन टू लाइन ही एरर बताने का काम करता है। और जब तक पिछली लाइन में आप एरर हैं उनको हटाओगे नहीं, जब तक आप पिछले लाइन के एरर को रिमूव नहीं करोगे, तब तक इंटरप्रेटर नेक्स्ट लाइन पर काम नहीं करेगा। इंटरप्रेटर अगली लाइन को ट्रांसलेट करने का काम तब करेगा जब आप पिछली लाइन की जो भी गलतियां थी उनको हटाओगे, ठीक है। कंपाइलर अनुवादित करने में कम समय होता है। भाई कंपाइलर ने, कंपाइलर ने क्या किया, कंपाइलर ने पूरे प्रोग्राम को एक साथ पढ़ा, तुरंत पूरे प्रोग्राम को एक साथ ट्रांसलेट कर दिया, जो गलतियां थी उन सभी को एक साथ दिखा दिया, तो ओवरऑल थोड़ा कम टाइम लगा, ठीक है। जबकि इंटरप्रेटर क्या कर रहा है, एक एक लाइन को पढ़ रहा है, फिर को फिर उन एक एक लाइन को ट्रांसलेट करने का काम कर रहा है, फिर अगली लाइन पर वो तब जा रहा है ट्रांसलेट करने के लिए जब आप पिछली लाइन की सभी की सभी गलतियों को हटा दोगे। तो इसमें क्या होता है, इस प्रोसेस में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है, जाहिर सी बात है थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा, ठीक है। तो इंटरप्रेटर को ट्रांसलेट करने में ज़्यादा समय लगता है, जबकि कंपाइलर को इंटरप्रेट करने में, सॉरी ट्रांसलेट करने में कम समय लगता है। जब कंपाइलर ट्रांसलेट का काम करता है तो उसमें कम समय लगता है, इंटरप्रेटर ट्रांसलेट का काम करता है तो उसमें अधिक समय लगता है।
कंपाइलर का उपयोग C, C plus plus, Java जैसी हाई लेवल लैंग्वेज को मशीनी लैंग्वेज में कन्वर्ट करने के लिए उपयोग किया जाता है, जबकि इंटरप्रेटर का काम पाइथन और रूबी जैसी हाई लेवल लैंग्वेज में किया जाता है। ठीक है, कंपाइलर का प्रयोग हम सी या सी प्लस प्लस या जावा जैसी भाषा में उपयोग करते हैं, जबकि इंटरप्रेटर का उपयोग हम पाइथन या रूबी जैसी भाषा में उपयोग करते हैं। अब हम पढ़ेंगे फर्मवेयर के बारे में, फर्मवेयर क्या होता है। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे फर्मवेयर के बारे में। यहाँ पर हम पढ़ने वाले हैं इंटरफेस के बारे में। देखो इंटरफेस क्या होता है, सॉरी फर्मवेयर क्या होता है, फर्मवेयर के बारे में। फर्मवेयर भी एक तरह का सॉफ्टवेयर ही है। सबसे पहले बात तो आपको पता होना चाहिए कि फर्मवेयर भी क्या है, एक सॉफ्टवेयर ही है जो किसी खास हार्डवेयर को कंट्रोल करने या एक दूसरे हार्डवेयर के साथ कम्युनिकेट करने के लिए एक छोटे से चिप जिसे रोम कहा जाता है में स्टोर रहता है। ठीक है, फर्मवेयर क्या है, सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए फर्मवेयर क्या है, एक सॉफ्टवेयर है जो किसी खास हार्डवेयर को कंट्रोल करने के लिए तथा एक दूसरे हार्डवेयर को आपस में या एक दूसरे हार्डवेयर के साथ कम्युनिकेट करने के लिए एक छोटे से चिप रोम के ऊपर या रोम में स्टोर रहता है। ठीक है ना, मैं रिपीट कर रहा हूँ, फर्मवेयर क्या है, एक प्रकार का सॉफ्टवेयर है जो किसी खास हार्डवेयर को कंट्रोल करने के लिए डिजाइन किया जाता है या एक दूसरे हार्डवेयर के साथ कम्युनिकेट करने के लिए रोम में स्टोर रहता है। पहली बात, हार्डवेयर क्या होता है, एक सॉफ्टवेयर होता है। दूसरी बात, ये किसी खास हार्डवेयर को कंट्रोल करने के लिए डिजाइन किया जाता है। तीसरा, यह एक दूसरे हार्डवेयर के साथ कम्युनिकेट करने का काम करता है। और चौथा, फर्मवेयर है जो रोम में स्टोर रहता है। ठीक है, बिना फर्मवेयर के किसी भी हार्डवेयर डिवाइस को डिजिटल तौर पर कंट्रोल कर पाना संभव नहीं है। ठीक है, यदि फर्मवेयर का यूज नहीं कर रहे हो, यदि आप फर्मवेयर का यूज नहीं कर रहे हो तो किसी भी हार्डवेयर डिवाइस को डिजिटल तौर पर आप कंट्रोल नहीं कर सकते। ठीक है, बिना किसी फर्मवेयर के आप किसी भी हार्डवेयर डिवाइस को डिजिटल तौर पर कंट्रोल नहीं कर सकते हो। किसी भी इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस को यूजर फ्रेंडली एवं डिजिटल बनाने के लिए फर्मवेयर का उपयोग किया जाता है। ये भी आपको पता होना चाहिए कि किसी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को यूजर फ्रेंडली और डिजिटल बनाने के लिए फर्मवेयर का उपयोग किया जाता है। किसी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को यूजर फ्रेंडली या डिजिटल बनाने के लिए फर्मवेयर का उपयोग किया जाता है।
डिवाइस ड्राइव, यह भी एक तरह का सॉफ्टवेयर ही होता है जो कंप्यूटर से जुड़े किसी हार्डवेयर को चलाने में सहायता करता है। यह हार्डवेयर डिवाइस के लिए सॉफ्टवेयर इंटरफेस प्रदान करता है। ठीक है, जो डिवाइस ड्राइव है यह भी एक प्रकार का सॉफ्टवेयर ही है जो कंप्यूटर से जुड़े किसी हार्डवेयर को चलाने में सहायता करता है। यह हार्डवेयर डिवाइस के लिए सॉफ्टवेयर इंटरफेस प्रदान करता है। उसके बाद हम बात करते हैं यूटिलिटी सॉफ्टवेयर के बारे में। देखो, यह एक ऐसा सिस्टम प्रोग्राम होता है जो कंप्यूटर का विश्लेषण, अनुरक्षण और अनुकूलन करने में मदद करता है। जो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर होता है ना, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर एक ऐसा सिस्टम प्रोग्राम होता है, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर एक ऐसा सिस्टम प्रोग्राम होता है जो कंप्यूटर का विश्लेषण, अनुरक्षण और अनुकूलन करने में मदद करता है। यूटिलिटी सॉफ्टवेयर एक ऐसा सिस्टम प्रोग्राम होता है जो कंप्यूटर का विश्लेषण, अनुरक्षण और अनुकूलन करने में मदद करता है। यह सॉफ्टवेयर कंप्यूटर संसाधन, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, मेमोरी आदि की क्षमता को बढ़ाता है। जो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है ना, ये कंप्यूटर संसाधन जैसे हार्डवेयर है, सॉफ्टवेयर है, मेमोरी है आदि की क्षमता को बढ़ाता है। जो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है, कंप्यूटर हार्डवेयर, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर या मेमोरी कार्ड की जो क्षमता है, जो वर्किंग कैपेसिटी है और जो स्टोरेज कैपेसिटी है, हार्डवेयर सॉफ्टवेयर की वर्किंग कैपेसिटी और मेमोरी की स्टोरेज कैपेसिटी को बढ़ाने का काम करता है। यूटिलिटी सॉफ्टवेयर कंप्यूटर की कार्य क्षमता तथा निष्पादन क्षमता को बढ़ाता है। ठीक है, कंप्यूटर की जो वर्क कैपेसिटी है और जो निष्पादन क्षमता है उसको बढ़ाने का काम कौन करता है? यूटिलिटी सॉफ्टवेयर करता है। यह सॉफ्टवेयर कंप्यूटर को अवांछनीय प्रोग्राम से सुरक्षित रखता है, जैसे वायरस है, स्पाईवेयर है, मेलवेयर है। ठीक है, तो जो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है ना, जो अवांछनीय प्रोग्राम है, अवांछनीय प्रोग्राम में वायरस आ जाता है, स्पाईवेयर आ जाता है या मेलवेयर आ जाता है आदि से सुरक्षित रखता है। तो जो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है वो कंप्यूटर को अवांछनीय प्रोग्राम जैसे वायरस है, स्पाईवेयर है, मेलवेयर है, इन सभी से सुरक्षित रखता है। यह सॉफ्टवेयर विशेष रूप से computer hardware, operating system, application software आदि को व्यवस्थित करने की सहायता करने में सहायता हेतु डिजाइन किया गया है। जो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है ना, वो विशेष रूप से computer hardware, operating system, application software आदि को व्यवस्थित करने में सहायता हेतु डिजाइन किया गया है। ठीक है ना, तो कंप्यूटर हार्डवेयर, ऑपरेटिंग सिस्टम और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर आदि को व्यवस्थित करने में सहायता हेतु कौन सा सॉफ्टवेयर डिजाइन किया गया है? Utility software.
यूटिलिटी सॉफ्टवेयर कंप्यूटर का अनुरक्षण कर कंप्यूटर की कार्य क्षमता को बढ़ाता है और इसको सर्विस रूटीन्स या सर्विस प्रोग्राम भी कहते हैं। ध्यान रखना है ये बात भी आपको कि जो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है ना, ये कंप्यूटर का अनुरक्षण करता है, कंप्यूटर की कार्य क्षमता को बढ़ाता है, इसलिए इसको सर्विस रूटीन्स या सर्विस प्रोग्राम भी कहते हैं। ठीक है, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर कंप्यूटर का अनुरक्षण करता है, कंप्यूटर की कार्य क्षमता को बढ़ाता है और इसी वजह से इसको सर्विस रूटीन्स या सर्विस प्रोग्राम भी कहते हैं। यूटिलिटी सॉफ्टवेयर के प्रकार हैं, जैसे फाइल मैनेजमेंट प्रोग्राम है, फाइल कंपैरिजन प्रोग्राम है, बैकअप एंड रिकवरिंग टूल्स हैं, सिक्योरिटी प्रोग्राम है, disk cleaner and disk manager है। ठीक है, तो ये क्या है सारे के सारे, ये यूटिलिटी सॉफ्टवेयर के प्रकार हैं। यूटिलिटी सॉफ्टवेयर के प्रकार, पहला फाइल मैनेजमेंट प्रोग्राम है, दूसरा फाइल कंपैरिजन प्रोग्राम है, तीसरा बैकअप एंड रिकवरी टूल्स हैं, चौथा सिक्योरिटी प्रोग्राम है, पांचवा disk cleaner and disk manager है। ठीक है, तो ये पांच क्या है यूटिलिटी प्रोग्राम, जो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है उसके प्रकार हैं। तो ये आपको पता होना चाहिए पांचों के पांचों बारे में कि पांचों के पांचों किसके प्रकार हैं यूटिलिटी सॉफ्टवेयर के। तो क्वेश्चन आ जाए कि निम्नलिखित में से कौन सा यूटिलिटी सॉफ्टवेयर से संबंधित है, तो आपको ये पता होना चाहिए। ठीक है, तो ये आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। अब आता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। देखो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर एक एप्लीकेशन होता है, ये आप एप्लीकेशन बनवाते हो ना, आपने देखा होगा हर एक कोचिंग का एप्लीकेशन है, जैसे मेरा खुद का एप्लीकेशन है यूटीएस Ajay नाम से मेरा खुद का एप्लीकेशन है। तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर वो सॉफ्टवेयर है जो उपयोगकर्ता के विशेष कार्यों के लिए तैयार किया जाता है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो उपयोगकर्ता के विशेष कार्यों को करने के लिए तैयार किया जाता है। जैसे आप एप्लीकेशन बनवा सकते हो अपने कोई भी काम को करने के लिए, जैसे मैंने मॉक टेस्ट के लिए एप्लीकेशन बनाया था, जैसे मैंने पीडीएफ देने के लिए मॉक एप्लीकेशन बनवा लिया, कोई गेम खेलने के लिए एप्लीकेशन बनवा लेता है, कोई अ, अ, बात करने के लिए एप्लीकेशन बनवा लेता है, कोई गर्लफ्रेंड बनाने के एप्लीकेशन भी अवेलेबल है मार्केट में। तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर वो सॉफ्टवेयर है जो उपयोगकर्ता के विशेष कार्यों को करने के लिए तैयार किया जाता है। सॉफ्टवेयर उपयोगकर्ता अपनी आवश्यकता के अनुसार तैयार करवाता है। जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है ना, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर उपयोगकर्ता अपनी आवश्यकता के अनुसार तैयार करवाता है, जैसा उसको लगता है बिल्कुल ठीक उसी के अनुसार वो सॉफ्टवेयर तैयार करवाता है। इसको एंड यूजर प्रोग्रामर भी कहते हैं। ठीक है, जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर उसको एंड यूजर प्रोग्राम कहते हैं, बिल्कुल लास्ट तक इसको यूज किया जा सकता है।
एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर अंतिम उपयोगकर्ता और सिस्टम सॉफ्टवेयर के बीच मध्यस्थ के रूप में काम करता है। ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए कि जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है वो अंतिम उपयोगकर्ता और सिस्टम सॉफ्टवेयर के बीच में मध्यस्थ के रूप में काम करता है। जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है वो अंतिम उपयोगकर्ता और सिस्टम सॉफ्टवेयर के बीच में मीडिएटर का काम करता है, मध्यस्थ के रूप में काम करता है। उदाहरण है जैसे वर्ड प्रोसेसर है, वेब ब्राउजर है, एक्सेल एप्लीकेशन है। ये सारे के सारे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के एग्जाम्पल हैं। कौन-कौन से? वर्ड प्रोसेसर है, वेब ब्राउजर है, एक्सेल एप्लीकेशन है। इसके अलावा मार्केट में जितने भी एप्लीकेशन अवेलेबल हैं जिनको किसी स्पेसिफिक यूज के लिए तैयार किया गया है, जैसे मेरा खुद का एप्लीकेशन, किसी कोचिंग का एप्लीकेशन, किसी दुकान का एप्लीकेशन, ये सारे के सारे किसके उदाहरण हैं? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के उदाहरण हैं। ठीक है, तो ये था हमारा सॉफ्टवेयर वाला चैप्टर जो कंप्लीट हो चुका है। अब हम पढ़ेंगे इंटरनेट जस्ट नेक्स्ट वाली क्लास में। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए। Thanks, bye मेरे प्यारे साथियों।